मरकुस रचित सुसमाचार अध्याय एक से सोलह। अध्याय एक। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का प्रचार। एक परमेश्वर के पुत्र यीशु मसीह के सुसमाचार का आरंभ। दो जैसा यशायाह भविष्यद्वक्ता की पुस्तक में लिखा है, देख, मैं अपने दूत को तेरे आगे भेजता हूँ, जो तेरे लिए मार्ग सुधारेगा। तीन जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द सुनाई दे रहा है कि प्रभु का मार्ग तैयार करो और उसकी सड़कें सीधी करो। चार यूहन्ना आया, जो जंगल में बपतिस्मा देता और पापों की क्षमा के लिए मनफिराव के बपतिस्मा का प्रचार करता था। पाँच सारे यहूदिया प्रदेश के और यरूशलेम के सब रहने वाले निकलकर उसके पास गए और अपने पापों को मानकर यरदन नदी में उससे बपतिस्मा लिया। छह यूहन्ना ऊँट के रोम का वस्त्र पहने और अपनी कमर में चमड़े का कटिबंध बांधे रहता था तथा टिड्डियाँ और वन मधु खाया करता था। सात और यह प्रचार करता था, मेरे बाद वह आने वाला है, जो मुझसे शक्तिमान है, मैं इस योग्य नहीं कि झुककर उसके जूतों का बंद खोलूं। आठ मैंने तो तुम्हें जल से बपतिस्मा दिया है, पर वह तुम्हें पवित्र आत्मा से बपतिस्मा देगा। यीशु का बपतिस्मा और परीक्षा। नाइन उन दिनों में यीशु ने गलील के नासरत से आकर यरदन में यूहन्ना से बपतिस्मा लिया। दस और जब वह जल से निकलकर ऊपर आया तो तुरंत उसने आकाश को खुलते और आत्मा को कबूतर के समान अपने ऊपर उतरते देखा। ग्यारह और यह आकाशवाणी हुई, तू मेरा प्रिय पुत्र है, तुझसे मैं प्रसन्न हूँ। बारह तब आत्मा ने तुरंत उसको जंगल की ओर भेजा। तेरह जंगल में चालीस दिन तक शैतान ने उसकी परीक्षा की, और वह वन पशुओं के साथ रहा, और स्वर्गदूत उसकी सेवा करते रहे। यीशु के सेवा कार्य का आरंभ। चौदह यूहन्ना के पकड़वाए जाने के बाद यीशु ने गलील में आकर परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार प्रचार किया। पंद्रह और कहा, समय पूरा हुआ है, और परमेश्वर का राज्य निकट आ गया है, मन फिराओ और सुसमाचार पर विश्वास करो। मछुओं का बुलाया जाना। सोलह गलील की झील के किनारे किनारे जाते हुए उसने शमौन और उसके भाई अंद्रियास को झील में जाल डालते देखा, क्योंकि वे मछुए थे। सत्रह यीशु ने उनसे कहा, मेरे पीछे आओ, मैं तुमको मनुष्यों के मछुए बनाऊँगा। अठारह वे तुरंत जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिए। उन्नीस कुछ आगे बढ़कर उसने जब्दी के पुत्र याकूब और उसके भाई यूहन्ना को नाव पर जालों को सुधारते देखा। बीस उसने तुरंत उन्हें बुलाया और वे अपने पिता जब्दी को मजदूरों के साथ नाव पर छोड़कर उसके पीछे हो लिए। दुष्टात्माग्रस्त व्यक्ति को चंगा करना। इक्कीस तब वे कफरनहूम में आए और वह तुरंत सबत के दिन आराधनालय में जाकर उपदेश करने लगा।
बाईस और लोग उसके उपदेश से चकित हुए, क्योंकि वह उन्हें शास्त्रियों के समान नहीं, परंतु अधिकारी के समान उपदेश देता था। तेईस उसी समय उनके आराधनालय में एक मनुष्य था, जिसमें एक अशुद्ध आत्मा थी। चौबीस उसने चिल्लाकर कहा, हे यीशु नासरी, हमें तुझसे क्या काम? क्या तू हमें नष्ट करने आया है? मैं तुझे जानता हूँ, तू कौन है? परमेश्वर का पवित्र जन। पच्चीस यीशु ने उसे डांट कर कहा, चुप रह और उसमें से निकल जा। छब्बीस तब अशुद्ध आत्मा उसको मरोड़कर और बड़े शब्द से चिल्लाकर उसमें से निकल गई। सत्ताईस इस पर सब लोग आश्चर्य करते हुए आपस में वाद विवाद करने लगे, यह क्या बात है? ये तो कोई नया उपदेश है। वह अधिकार के साथ अशुद्ध आत्माओं को भी आज्ञा देता है, और वे उसकी आज्ञा मानती हैं। अट्ठाईस और उसका नाम तुरंत गलील के आसपास के सारे प्रदेश में फैल गया। बहुत से बीमारों को चंगा करना। उनतीस वह तुरंत आराधनालय में से निकलकर याकूब और यूहन्ना के साथ शमौन और अंद्रियास के घर आया। तीस शमौन की सास ज्वर से पीड़ित थी, और उन्होंने तुरंत उसके विषय में उससे कहा। इकतीस तब उसने पास जाकर उसका हाथ पकड़ के उसे उठाया, और उसका ज्वर उतर गया, और वह उनकी सेवा टहल करने लगी। बत्तीस संध्या के समय जब सूर्य डूब गया तो लोग सब बीमारों को और उन्हें, जिनमें दुष्टात्माएं थीं, उसके पास लाए। तैंतीस और सारा नगर द्वार पर इकट्ठा हुआ। चौंतीस उसने बहुतों को जो नाना प्रकार की बीमारियों से दुखी थे, चंगा किया, बहुत सी दुष्टात्माओं को निकाला, और दुष्टात्माओं को बोलने न दिया, क्योंकि वे उसे पहचानती थीं। एकांत में यीशु का प्रार्थना करना। पैंतीस भोर को दिन निकलने से बहुत पहले वह उठकर निकला और एक जंगली स्थान में गया और वहां प्रार्थना करने लगा। छत्तीस तब शमौन और उसके साथी उसकी खोज में गए। सैंतीस जब वह मिला तो उससे कहा, सब लोग तुझे ढूंढ रहे हैं। अड़तीस उसने उनसे कहा, आओ हम और कहीं आसपास की बस्तियों में जाएं, कि मैं वहां भी प्रचार करूं, क्योंकि मैं इसीलिए निकला हूं। उनतालीस अतः वह सारे गलील में उनके आराधनालयों में जा जाकर प्रचार करता और दुष्टात्माओं को निकालता रहा। कोढ़ के रोगी को चंगा करना। चालीस एक कोढ़ी उसके पास आया, उससे विनती की और उसके सामने घुटने टेककर उससे कहा, यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है। इकतालीस उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया और उसे छूकर कहा, मैं चाहता हूँ तू शुद्ध हो जा। बयालीस और तुरंत उसका कोढ़ जाता रहा और वह शुद्ध हो गया। तैंतालीस तब उसने उसे चिताकर तुरंत विदा किया। चौवालीस और उससे कहा, देख, किसी से कुछ मत कहना, परंतु जाकर अपने आप को याजक को दिखा और अपने शुद्ध होने के विषय में जो कुछ मूसा ने ठहराया है उसे भेंट चढ़ा कि उन पर गवाही हो। पैंतालीस परंतु वह बाहर जाकर इस बात का बहुत प्रचार करने और यहाँ तक फैलाने लगा कि यीशु फिर खुल्लम खुल्ला नगर में न जा सका, परंतु बाहर जंगली स्थानों में रहा और चारों ओर से लोग उसके पास आते रहे।
अध्याय दो। लकवे के रोगी को चंगा करना। एक कई दिन के बाद वह फिर कफरनहूम में आया और सुना गया कि वह घर में है। दो फिर इतने लोग इकट्ठा हुए कि द्वार के पास भी जगह नहीं थी और वह उन्हें वचन सुना रहा था। तीन और लोग एक लकवे के रोगी को चार मनुष्यों से उठवाकर उसके पास ले आए। चार परंतु जब वे भीड़ के कारण उसके निकट न पहुँच सके तो उन्होंने उस छत को जिसके नीचे वह था, खोल दिया, और जब वे उसे उधेड़ चुके तो उस खाट को जिस पर लकवे का रोगी पड़ा था, लटका दिया। पाँच यीशु ने उनका विश्वास देखकर उस लकवे के रोगी से कहा, हे पुत्र, तेरे पाप क्षमा हुए। छह तब कई शास्त्री जो वहाँ बैठे थे, अपने अपने मन में विचार करने लगे, सेवन, यह मनुष्य क्यों ऐसा कहता है? ये तो परमेश्वर की निंदा करता है। परमेश्वर को छोड़ और कौन पाप क्षमा कर सकता है? आठ यीशु ने तुरंत अपनी आत्मा में जान लिया कि वे अपने अपने मन में ऐसा विचार कर रहे हैं, और उनसे कहा, तुम अपने अपने मन में यह विचार क्यों कर रहे हो? नाइन सहज क्या है? क्या लकवे के रोगी से यह कहना कि तेरे पाप क्षमा हुए, या ये कहना कि उठ अपनी खाट उठाकर चल फिर? दस परंतु जिससे तुम जान लो कि मनुष्य के पुत्र को पृथ्वी पर पाप क्षमा करने का भी अधिकार है। उसने उस लकवे के रोगी से कहा, ग्यारह, मैं तुझसे कहता हूँ, उठ, अपनी खाट उठाकर अपने घर चला जा। बारह वह उठा और तुरंत खाट उठाकर सबके सामने से निकलकर चला गया। इस पर सब चकित हुए और परमेश्वर की बड़ाई करके कहने लगे, हमने ऐसा कभी नहीं देखा। लेवी का बुलाया जाना। तेरह वह फिर निकलकर झील के किनारे गया और सारी भीड़ उसके पास आए और वह उन्हें उपदेश देने लगा। चौदह जाते हुए उसने हल्फी के पुत्र लेवी को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले। और वह उठकर उसके पीछे हो लिया। पंद्रह जब वह उसके घर में भोजन करने बैठा, तब बहुत से चुंगी लेने वाले और पापी यीशु और उसके चेलों के साथ भोजन करने बैठे, क्योंकि वे बहुत से थे और उसके पीछे हो लिए थे। सोलह शास्त्रियों और फरीसियों ने ये देखकर कि वह तो पापियों और चुंगी लेने वालों के साथ भोजन कर रहा है, उसके चेलों से कहा, वह तो चुंगी लेने वालों और पापियों के साथ खाता पीता है। सत्रह यीशु ने ये सुनकर उनसे कहा, भले चंगों को वैद्य की आवश्यकता नहीं, परंतु बीमारों को है। मैं धर्मियों को नहीं, परंतु पापियों को बुलाने आया हूँ। उपवास का प्रश्न। अठारह यूहन्ना के चेले और फरीसी उपवास करते थे, अतः उन्होंने आकर उससे ये कहा, यूहन्ना के चेले और फरीसियों के चेले क्यों उपवास रखते हैं, परंतु तेरे चेले उपवास नहीं रखते? उन्नीस यीशु ने उनसे कहा, जब तक दूल्हा बरातियों के साथ रहता है, क्या वे उपवास कर सकते हैं? अतः जब तक दूल्हा उनके साथ है, तब तक वे उपवास नहीं कर सकते। बीस परंतु वे दिन आएँगे जब दूल्हा उनसे अलग किया जाएगा, उस समय वे उपवास करेंगे। इक्कीस कोरे कपड़े का पैबंद पुराने वस्त्र पर कोई नहीं लगाता, नहीं तो वह पैबंद उसमें से कुछ खींच लेगा, अर्थात नया पुराने से, और वह पहले से अधिक फट जाएगा।
बाईस नए दाखरस को पुरानी मशकों में कोई नहीं रखता, नहीं तो दाखरस मशकों को फाड़ देगा, और दाखरस और मशकें दोनों नष्ट हो जाएँगी, परंतु नया दाखरस नई मशकों में भरा जाता है। सबत का प्रभु। तेईस ऐसा हुआ कि वह सबत के दिन खेतों में से होकर जा रहा था, और उसके चेले चलते हुए बालें तोड़ने लगे। चौबीस तब फरीसियों ने उससे कहा, देख, ये सबत के दिन वह काम क्यों करते हैं जो उचित नहीं। पच्चीस उसने उनसे कहा, क्या तुमने ये कभी नहीं पढ़ा कि जब दाऊद को आवश्यकता हुई, और जब वह और उसके साथी भूखे हुए, तब उसने क्या किया था? छब्बीस उसने कैसे अब्यातार महायाजक के समय परमेश्वर के भवन में जाकर भेंट की रोटियाँ खाईं, जिसका खाना याजकों को छोड़ और किसी को भी उचित नहीं, और अपने साथियों को भी दी। सत्ताईस तब उसने उनसे कहा, सबत का दिन मनुष्य के लिए बनाया गया है, न कि मनुष्य सबत के दिन के लिए। अट्ठाईस इसलिए मनुष्य का पुत्र सबत के दिन का भी स्वामी है। अध्याय तीन। सूखे हाथ वाले मनुष्य को चंगा करना। एक वह फिर आराधनालय में गया, वहाँ एक मनुष्य था जिसका हाथ सूख गया था। दो और वे उस पर दोष लगाने के लिए उसकी घात में लगे हुए थे कि देखें, वह सबत के दिन उसे चंगा करता है कि नहीं। तीन उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा, बीच में खड़ा हो। चार और उनसे कहा, क्या सबत के दिन भला करना उचित है या बुरा करना, प्राण को बचाना या मारना? पर वे चुप रहे। पाँच उसने उनके मन की कठोरता से उदास होकर उनको क्रोध से चारों ओर देखा और उस मनुष्य से कहा, अपना हाथ बढ़ा। उसने बढ़ाया और उसका हाथ अच्छा हो गया। छह तब फरीसी बाहर जाकर तुरंत हेरोदियों के साथ उसके विरोध में सम्मति करने लगे कि उसे किस प्रकार नष्ट करें। भीड़ का यीशु के पीछे हो लेना। सात यीशु अपने चेलों के साथ झील की ओर चला गया और गलील से एक बड़ी भीड़ उसके पीछे हो ली। आठ और यहूदिया और यरूशलेम और इदुमिया और यरदन के पार और सूर और सैदा के आसपास से एक बड़ी भीड़ ये सुनकर कि वह कैसे अचंभे के काम करता है, उसके पास आई। नाइन उसने अपने चेलों से कहा, भीड़ के कारण एक छोटी नाव मेरे लिए तैयार रहे ताकि वे मुझे दबा न सकें। दस क्योंकि उसने बहुतों को चंगा किया था, इसलिए जितने लोग रोगग्रस्त थे, उसे छूने के लिए उस पर गिरे पड़ते थे। ग्यारह अशुद्ध आत्माएँ भी जब उसे देखती थी तो उसके आगे गिर पड़ती थी और चिल्लाकर कहती थी कि तू परमेश्वर का पुत्र है। बारह और उसने उन्हें बहुत चिताया कि मुझे प्रकट न करना। बारह प्रेरितों की नियुक्ति। तेरह फिर वह पहाड़ पर चढ़ गया और जिन्हें वह चाहता था उन्हें अपने पास बुलाया और वे उसके पास आए। चौदह तब उसने बारह पुरुषों को नियुक्त किया कि वे उसके साथ साथ रहें और वह उन्हें भेजे कि वे प्रचार करें। पंद्रह और दुष्टात्माओं को निकालने का अधिकार रखें।
सोलह वे ये हैं, शमौन जिसका नाम उसने पतरस रखा, सत्रह और जब्दी का पुत्र याकूब और याकूब का भाई यूहन्ना, जिनका नाम उसने बोअनेरगिस अर्थात गर्जन के पुत्र रखा, अठारह और अंद्रियास और फिलिप्पुस और बरतुल्मै और मत्ती और थोमा और हलफी का पुत्र याकूब और तद्दै और शमौन कनानी, उन्नीस और यहूदा इस्करियोती जिसने उसे पकड़वा भी दिया। यीशु और बालजबूल। बीस तब वह घर में आया और ऐसी भीड़ इकट्ठी हो गई कि वे रोटी भी न खा सके। इक्कीस जब उसके कुटुंबियों ने ये सुना तो वे उसे पकड़ने के लिए निकले, क्योंकि वे कहते थे कि उसका चित्त ठिकाने नहीं है। बाईस शास्त्री भी जो यरूशलेम से आए थे, ये कहते थे, उसमें शैतान है और वह दुष्टात्माओं के सरदार की सहायता से दुष्टात्माओं को निकालता है। तेईस इसलिए वह उन्हें पास बुलाकर उनसे दृष्टांतों में कहने लगा, शैतान कैसे शैतान को निकाल सकता है? चौबीस यदि किसी राज्य में फूट पड़े तो वह राज्य कैसे स्थिर रह सकता है? पच्चीस और यदि किसी घर में फूट पड़े तो वह घर कैसे स्थिर रह सकेगा? छब्बीस इसलिए यदि शैतान अपना ही विरोधी होकर अपने में फूट डाले तो वह कैसे बना रह सकता है? उसका तो अंत ही हो जाता। सत्ताईस परंतु कोई मनुष्य किसी बलवंत के घर में घुसकर उसका माल नहीं लूट सकता, जब तक कि वह पहले उस बलवंत को बांध न ले और तब उसके घर को लूट लेगा। अट्ठाईस मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मनुष्यों की संतान के सब पाप और निंदा जो वे करते हैं, क्षमा की जाएगी। उनतीस परंतु जो कोई पवित्र आत्मा के विरुद्ध निंदा करे, वह कभी भी क्षमा न किया जाएगा, वरन वह अनंत पाप का अपराधी ठहरता है। तीस क्योंकि वे ये कहते थे कि उसमें अशुद्ध आत्मा है। यीशु की माता और भाई। इकतीस तब उसकी माता और उसके भाई आए और बाहर खड़े होकर उसे बुलवा भेजा। बत्तीस भीड़ उसके आसपास बैठी थी और उन्होंने उससे कहा, देख, तेरी माता और तेरे भाई बाहर तुझे ढूंढते हैं। तैंतीस उसने उन्हें उत्तर दिया, मेरी माता और मेरे भाई कौन हैं? चौंतीस और उन पर जो उसके आसपास बैठे थे, दृष्टि करके कहा, देखो, मेरी माता और मेरे भाई ये हैं। पैंतीस क्योंकि जो कोई परमेश्वर की इच्छा पर चले, वही मेरा भाई और बहन और माता है। अध्याय चार। बीज बोने वाले का दृष्टांत। एक वह फिर झील के किनारे उपदेश देने लगा, और ऐसी बड़ी भीड़ उसके पास इकट्ठी हो गई कि वह झील में एक नाव पर चढ़कर बैठ गया, और सारी भीड़ भूमि पर झील के किनारे खड़ी रही। दो और वह उन्हें दृष्टांतों में बहुत सी बातें सिखाने लगा, और अपने उपदेश में उनसे कहा, थ्री सुनो। एक बोने वाला बीज बोने निकला। चार बोते समय कुछ मार्ग के किनारे गिरा और पक्षियों ने आकर उसे चुग लिया। पांच कुछ पथरीली भूमि पर गिरा जहां उसको बहुत मिट्टी न मिली, और गहरी मिट्टी न मिलने के कारण जल्द उगाया। छह और जब सूर्य निकला तो जल गया, और जड़ न पकड़ने के कारण सूख गया।
सात कुछ झाड़ियों में गिरा, और झाड़ियों ने बढ़कर उसे दबा दिया, और वह फल न लाया। आठ परंतु कुछ अच्छी भूमि पर गिरा, और वह उगा और बढ़कर फलवंत हुआ, और कोई तीस गुना, कोई साठ गुना और कोई सौ गुना फल लाया। नाइन तब उसने कहा, जिसके पास सुनने के लिए कान हो, वह सुन ले। दृष्टांतों का उद्देश्य। दस जब वह अकेला रह गया तो उसके साथियों ने उन बारह समेत उससे इन दृष्टांतों के विषय में पूछा। ग्यारह उसने उनसे कहा, तुमको तो परमेश्वर के राज्य के भेद की समझ दी गई है, परंतु बाहर वालों के लिए सब बातें दृष्टांतों में होती हैं। बारह इसलिए कि वे देखते हुए देखें और उन्हें सुझाए न पड़े और सुनते हुए सुने भी और न समझें, ऐसा न हो कि वे फिरें और क्षमा किए जाएँ। बीज बोने वाले दृष्टांत की व्याख्या। तेरह फिर उसने उनसे कहा, क्या तुम ये दृष्टांत नहीं समझते? तो फिर और सब दृष्टांतों को कैसे समझोगे? चौदह बोने वाला वचन बोता है। पंद्रह जो मार्ग के किनारे के हैं जहाँ वचन बोया जाता है, ये वे हैं कि जब उन्होंने सुना तो शैतान तुरंत आकर वचन को जो उनमें बोया गया था उठा ले जाता है। सोलह वैसे ही जो पथरीली भूमि पर बोए जाते हैं, ये वे हैं जो वचन को सुनकर तुरंत आनंद से ग्रहण कर लेते हैं। सत्रह परंतु अपने भीतर जड़ न रखने के कारण वे थोड़े ही दिनों के लिए रहते हैं। इसके बाद जब वचन के कारण उन पर क्लेश या उपद्रव होता है तो वे तुरंत ठोकर खाते हैं। अठारह जो झाड़ियों में बोए गए ये वे हैं जिन्होंने वचन सुना। उन्नीस और संसार की चिंता और धन का धोखा और अन्य वस्तुओं का लोभ उनमें समाकर वचन को दबा देता है और वह निष्फल रह जाता है। बीस और जो अच्छी भूमि में बोए गए ये वे हैं जो वचन सुनकर ग्रहण करते और फल लाते हैं, कोई तीस गुना, कोई साठ गुना और कोई सौ गुना। दीपक का दृष्टांत। इक्कीस उसने उनसे कहा, क्या दिए को इसलिए लाते हैं कि पैमाने या खाट के नीचे रखा जाए? क्या इसलिए नहीं कि दीवट पर रखा जाए? बाईस क्योंकि कोई वस्तु छिपी नहीं, परंतु इसलिए है कि प्रकट हो जाए, और न कुछ गुप्त है, पर इसलिए है कि प्रकट हो जाए। तेईस यदि किसी के सुनने के कान हो तो वह सुन ले। चौबीस फिर उसने उनसे कहा, चौकस रहो कि क्या सुनते हो। जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा, और तुमको अधिक दिया जाएगा। पच्चीस क्योंकि जिसके पास है उसको दिया जाएगा, और जिसके पास नहीं है उससे वह भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा। उगने वाले बीज का दृष्टांत। छब्बीस फिर उसने कहा, परमेश्वर का राज्य ऐसा है जैसे कोई मनुष्य भूमि पर बीज छींटे। सत्ताईस और रात को सोए और दिन को जागे, और वह बीज ऐसे उगे और बड़े कि वह न जाने। अट्ठाईस पृथ्वी आपसे आप फल लाती है, पहले अंकुर, तब बाल, और तब बालों में तैयार दाना।
उनतीस परंतु जब दाना पक जाता है, तब वह तुरंत हंसिया लगाता है, क्योंकि कटनियाँ पहुँची है। राई के दाने का दृष्टांत। तीस फिर उसने कहा, हम परमेश्वर के राज्य की उपमा किससे दें और किस दृष्टांत से उसका वर्णन करें? इकतीस वह राई के दाने के समान है, जब भूमि में बोया जाता है तो भूमि के सब बीजों से छोटा होता है। बत्तीस परंतु जब बोया गया तो उगकर सब सागपात से बड़ा हो जाता है और उसकी ऐसी बड़ी डालियाँ निकलती हैं कि आकाश के पक्षी उसकी छाया में बसेरा कर सकते हैं। तैंतीस वह उन्हें इस प्रकार के बहुत से दृष्टांत दे देकर उनकी समझ के अनुसार वचन सुनाता था। चौंतीस और बिना दृष्टांत कहे वह उनसे कुछ भी नहीं कहता था, परंतु एकांत में वह अपने निज चेलों को सब बातों का अर्थ बताता था। आंधी को शांत करना। पैंतीस उसी दिन जब साँझ हुई तो उसने चेलों से कहा, आओ हम पार चलें। छत्तीस और वे भीड़ को छोड़कर जैसा वह था वैसा ही उसे नाव पर साथ ले चले, और उसके साथ और भी नावें थीं। सैंतीस तब बड़ी आंधी आई और लहरें नाव पर यहाँ तक लगी कि वह पानी से भरी जाती थी। अड़तीस पर वह आप पिछले भाग में गद्दी पर सो रहा था। तब उन्होंने उसे जगाकर उससे कहा, हे गुरु, क्या तुझे चिंता नहीं कि हम नष्ट हुए जाते हैं? उनतालीस तब उसने उठकर आंधी को डांटा और पानी से कहा, शांत रह, थम जा। और आंधी थम गई और बड़ा चैन हो गया। चालीस और उनसे कहा, तुम क्यों डरते हो? क्या तुम्हें अब तक विश्वास नहीं? इकतालीस वे बहुत ही डर गए और आपस में बोले, ये कौन है कि आंधी और पानी भी उसकी आज्ञा मानते हैं? अध्याय पाँच। दुष्टात्माग्रस्त व्यक्ति को चंगा करना। एक वे झील के पार गिरासेनियों के देश में पहुँचे। दो जब वह नाव पर से उतरा तो तुरंत एक मनुष्य जिसमें अशुद्ध आत्मा थी, कब्रों से निकलकर उसे मिला। तीन वह कब्रों में रहा करता था और कोई उसे सांकलों से भी न बाँध सकता था। चार क्योंकि वह बार बार बेड़ियों और सांकलों से बांधा गया था, पर उसने सांकलों को तोड़ दिया और बेड़ियों के टुकड़े टुकड़े कर दिए थे, और कोई उसे वश में नहीं कर सकता था। पांच वह लगातार रात दिन कब्रों और पहाड़ों में चिल्लाता और अपने को पत्थरों से घायल करता था। छह वह यीशु को दूर ही से देखकर दौड़ा, उसे प्रणाम किया। सात और ऊंचे शब्द से चिल्लाकर कहा, हे यीशु, परमप्रधान परमेश्वर के पुत्र, मुझे तुझसे क्या काम? मैं तुझे परमेश्वर की शपथ देता हूँ कि मुझे पीड़ा न दे। आठ क्योंकि उसने उससे कहा था, हे अशुद्ध आत्मा, इस मनुष्य में से निकला। नाइन उसने उससे पूछा, तेरा क्या नाम है? उसने उससे कहा, मेरा नाम सेना है, क्योंकि हम बहुत हैं। दस और उसने उससे बहुत विनती की, हमें इस देश से बाहर न भेज। ग्यारह वहां पहाड़ पर सुअरों का एक बड़ा झुंड चर रहा था।
बारह उन्होंने उससे विनती करके कहा, हमें उन सुअरों में भेज दे कि हम उनके भीतर जाएँ। तेरह अतः उसने उन्हें आज्ञा दी और अशुद्ध आत्मा निकलकर सुअरों के भीतर पैठ गई और झुंड, जो कोई दो हज़ार का था, किनारे पर से झपटकर झील में जा पड़ा और डूब मरा। चौदह उनके चरवाहों ने भागकर नगर और गाँवों में समाचार सुनाया, और जो हुआ था, लोग उसे देखने आए। पंद्रह यीशु के पास आकर वे उसको जिसमें दुष्टात्माएँ थीं, अर्थात जिसमें सेना समाई थी, कपड़े पहने और सचेत बैठे देखकर डर गए। सोलह देखने वालों ने उसका, जिसमें दुष्टात्माएँ थीं, और सुअरों का पूरा हाल उनको कह सुनाया। सत्रह तब वे उससे विनती करके कहने लगे कि हमारी सीमा से चला जा। अठारह जब वह नाव पर चढ़ने लगा तो वह जिसमें पहले दुष्टात्माएँ थी, उससे विनती करने लगा, मुझे अपने साथ रहने दे। उन्नीस परंतु उसने उसे आज्ञा न दी और उससे कहा, अपने घर जाकर अपने लोगों को बता कि तुझ पर दया करके प्रभु ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किए हैं। बीस वह जाकर दिकापुलिस में इस बात का प्रचार करने लगा कि यीशु ने मेरे लिए कैसे बड़े काम किए, और सब लोग अचंभा करते थे। याईर की मृत पुत्री और एक रोगी स्त्री। इक्कीस जब यीशु फिर नाव से पार गया तो एक बड़ी भीड़ उसके पास इकट्ठी हो गई। वह झील के किनारे ही था कि बाईस याईर नामक आराधनालय के सरदारों में से एक आया और उसे देखकर उसके पांवों पर गिरा। तेईस और यह कहकर उससे बहुत विनती की, मेरी छोटी बेटी मरने पर है, तू आकर उस पर हाथ रख कि वह चंगी होकर जीवित रहे। चौबीस तब वह उसके साथ चला और बड़ी भीड़ उसके पीछे हो ली, यहाँ तक कि लोग उस पर गिरे पड़ते थे। पच्चीस एक स्त्री थी जिसको बारह वर्ष से लहू बहने का रोग था। छब्बीस उसने बहुत वैद्यों से बड़ा दुख उठाया और अपना सब माल व्यय करने पर भी उसे कुछ लाभ न हुआ था, परंतु और भी रोगी हो गई थी। सत्ताईस वह यीशु की चर्चा सुनकर भीड़ में उसके पीछे से आए और उसके वस्त्र को छू लिया। अट्ठाईस क्योंकि वह कहती थी, यदि मैं उसके वस्त्र ही को छू लूँगी तो चंगी हो जाऊँगी। उनतीस और तुरंत उसका लहू बहना बंद हो गया और उसने अपनी देह में जान लिया कि मैं उस बीमारी से अच्छी हो गई हूँ। तीस यीशु ने तुरंत अपने में जान लिया कि मुझमें से सामर्थ्य निकली है, और भीड़ में पीछे फिरकर पूछा, मेरा वस्त्र किसने छुआ? इकतीस उसके चेलों ने उससे कहा, तू देखता है कि भीड़ तुझ पर गिरी पड़ती है, और तू कहता है कि किसने मुझे छुआ। बत्तीस तब उसने उसे देखने के लिए जिसने ये काम किया था, चारों ओर दृष्टि की। तैंतीस तब वह स्त्री यह जानकर कि मेरी कैसी भलाई हुई है, डरती और कांपती हुई आई और उसके पांवों पर गिरकर उससे सब हाल सच सच कह दिया। चौंतीस उसने उससे कहा, पुत्री, तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है, कुशल से जा और अपनी इस बीमारी से बची रह। पैंतीस वह ये कह ही रहा था कि आराधनालय के सरदार के घर से लोगों ने आकर कहा, तेरी बेटी तो मर गई, अब गुरु को क्यों दुख देता है? छत्तीस जो बात वे कह रहे थे उसको यीशु ने अनसुनी करके आराधनालय के सरदार से कहा, मत डर, केवल विश्वास रख।
सैंतीस और उसने पतरस और याकूब और याकूब के भाई यूहन्ना को छोड़ अन्य किसी को अपने साथ आने न दिया। अड़तीस आराधनालय के सरदार के घर में पहुंचकर उसने लोगों को बहुत रोते और चिल्लाते देखा। उनतालीस तब उसने भीतर जाकर उनसे कहा, तुम क्यों हल्ला मचाते और रोते हो? लड़की मरी नहीं, परंतु सो रही है। चालीस वे उसकी हँसी करने लगे, परंतु उसने सबको निकाल कर लड़की के माता पिता और अपने साथियों के साथ भीतर, जहाँ लड़की पड़ी थी, गया। इकतालीस और लड़की का हाथ पकड़कर उससे कहा, तलीता कुमी, जिसका अर्थ है, हे लड़की, मैं तुझसे कहता हूँ, उठ। बयालीस और लड़की तुरंत उठकर चलने फिरने लगी, क्योंकि वह बारह वर्ष की थी। इस पर लोग बहुत चकित हो गए। तैतालीस फिर उसने उन्हें चिताकर आज्ञा दी कि यह बात कोई जानने न पाए और कहा, इसे कुछ खाने को दो। अध्याय छह। नासरत में यीशु का अनादर। एक वहाँ से निकलकर वह अपने देश में आया, और उसके चेले भी उसके पीछे गए। दो सबत के दिन वह आराधनालय में उपदेश करने लगा, और बहुत से लोग सुनकर चकित हुए और कहने लगे, इसको ये बातें कहाँ से आ गईं? ये कौन सा ज्ञान है जो उसको दिया गया है? कैसे सामर्थ्य के काम इसके हाथों से प्रकट होते हैं? तीन क्या ये वही बड़ाई नहीं जो मरियम का पुत्र और याकूब, योसेस, यहूदा और शमौन का भाई है? क्या उसकी बहनें यहाँ हमारे बीच में नहीं रहती? इसलिए उन्होंने उसके विषय में ठोकर खाई। चार यीशु ने उनसे कहा, भविष्यद्वक्ता का अपने देश और अपने कुटुंब और अपने घर को छोड़ और कहीं भी निरादर नहीं होता। पांच वह वहां कोई सामर्थ्य का काम न कर सका, केवल थोड़े से बीमारों पर हाथ रखकर उन्हें चंगा किया। छह और उसे उनके अविश्वास पर आश्चर्य हुआ, और वह चारों ओर के गांवों में उपदेश करता फिरा। बारह प्रेरितों का भेजा जाना। सात उसने बारहों को अपने पास बुलाया और उन्हें दो दो करके भेजने लगा और उन्हें अशुद्ध आत्माओं पर अधिकार दिया। आठ उसने उन्हें आज्ञा दी, मार्ग के लिए लाठी छोड़ और कुछ न लो, न तो रोटी, न झोली, न बटुए में पैसे, नौ परंतु जूतियां पहनो और दो दो कुर्ते न पहनो। दस और उसने उनसे कहा, जहां कहीं तुम किसी घर में उतरो, तो जब तक वहां से विदा न हो तब तक उसी घर में ठहरे रहो। ग्यारह जिस स्थान के लोग तुम्हें ग्रहण न करें और तुम्हारी न सुने, वहां से चलते ही अपने तलवों की धूल झाड़ डालो कि उन पर गवाही हो। बारह तब उन्होंने जाकर प्रचार किया कि मन फिराओ। तेरह और बहुत सी दुष्टात्माओं को निकाला और बहुत से बीमारों पर तेल मलकर उन्हें चंगा किया। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की हत्या। चौदह हेरोदेस राजा ने भी उसकी चर्चा सुनी, क्योंकि उसका नाम फैल गया था, और उसने कहा, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला मरे हुओं में से जी उठा है, इसीलिए उससे ये सामर्थ्य के काम प्रकट होते हैं। पंद्रह अन्य लोगों ने कहा, यह एलिय्याह है। परंतु कुछ अन्य ने कहा, भविष्यद्वक्ता या भविष्यद्वक्ताओं में से किसी एक के समान है। सोलह हेरोदेस ने ये सुनकर कहा, जिस यूहन्ना का सिर मैंने कटवाया था, वही जी उठा है।
सत्रह हेरोदेस ने अपने भाई फिलिप्पुस की पत्नी हेरोदियास के कारण, जिससे उसने विवाह कर लिया था, लोगों को भेजकर यूहन्ना को पकड़वाकर बंदी गृह में डाल दिया था। अठारह क्योंकि यूहन्ना ने हेरोदेस से कहा था, अपने भाई की पत्नी को रखना तुझे उचित नहीं। उन्नीस इसलिए हेरोदियास उससे बैर रखती थी और यह चाहती थी कि उसे मरवा डाले, परंतु ऐसा न हो सका। बीस क्योंकि हेरोदेस यूहन्ना को धर्मी और पवित्र पुरुष जानकर उससे डरता था और उसे बचाए रखता था और उसकी बातें सुनकर बहुत घबराता था, पर आनंद से सुनता था। इक्कीस ठीक अवसर आया जब हेरोदेस ने अपने जन्मदिन में अपने प्रधानों और सेनापतियों और गलील के बड़े लोगों के लिए भोज किया। बाईस तो हेरोदियास की बेटी भीतर आए और नाचकर हेरोदेस को और उसके साथ बैठने वालों को प्रसन्न किया। तब राजा ने लड़की से कहा, तू जो चाहे मुझसे मांग, मैं तुझे दूँगा। तेईस और उससे शपथ खाए, मैं अपने आधे राज्य तक जो कुछ तू मुझसे मांगेगी मैं तुझे दूँगा। चौबीस उसने बाहर जाकर अपनी माता से पूछा, मैं क्या मांगूं? वह बोली, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का सिर। पच्चीस वह तुरंत राजा के पास भीतर आए और उससे विनती की, मैं चाहती हूँ कि तू अभी यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का सिर एक थाल में मुझे मंगवा दे। छब्बीस तब राजा बहुत उदास हुआ, परंतु अपनी शपथ के कारण और साथ बैठने वालों के कारण उसे टालना न चाहा। सत्ताईस अतः राजा ने तुरंत एक सिपाही को आज्ञा देकर भेजा कि उसका सिर काट लाए। अट्ठाईस उसने जेलखाने में जाकर उसका सिर काटा और एक थाल में रखकर लाया और लड़की को दिया, और लड़की ने अपनी माँ को दिया। उनतीस ये सुनकर यूहन्ना के चेले आए और उसके शव को ले गए और कब्र में रखा। प्रेरितों की वापसी और एकांतवास। तीस प्रेरितों ने यीशु के पास इकट्ठे होकर जो कुछ उन्होंने किया और सिखाया था, सब उसको बताया। इकतीस उसने उनसे कहा, तुम आप अलग किसी एकांत स्थान में चलकर थोड़ा विश्राम करो, क्योंकि बहुत लोग आते जाते थे और उन्हें खाने का अवसर भी नहीं मिलता था। बत्तीस इसलिए वे नाव पर चढ़कर सुनसान जगह में अलग चले गए। पांच हजार पुरुषों को खिलाना। तैंतीस बहुतों ने उन्हें जाते देखकर पहचान लिया और सब नगरों से इकट्ठे होकर वहां पैदल दौड़े और उनसे पहले जा पहुंचे। चौंतीस उसने उतरकर बड़ी भीड़ देखी और उन पर तरस खाया, क्योंकि वे उन भेड़ों के समान थे जिनका कोई रखवाला न हो, और वह उन्हें बहुत सी बातें सिखाने लगा। पैंतीस जब दिन बहुत ढल गया तो उसके चेले उसके पास आकर कहने लगे, ये सुनसान जगह है और दिन बहुत ढल गया है। छत्तीस उन्हें विदा कर कि चारों ओर के गांवों और बस्तियों में जाकर अपने लिए कुछ खाने को मोल लें। सैंतीस उसने उत्तर दिया, तुम ही उन्हें खाने को दो। उन्होंने उससे कहा, क्या हम सौ दीनार की रोटियां मोल लें और उन्हें खिलाएं? अड़तीस उसने उनसे कहा, जाकर देखो तुम्हारे पास कितनी रोटियां हैं।
उन्होंने मालूम करके कहा, पाँच और दो मछली भी। उनतालीस तब उसने उन्हें आज्ञा दी कि सबको हरी घास पर पाती पाती से बैठा दो। चालीस वे सौ सौ और पचास पचास करके पाती पाती बैठ गए। इकतालीस उसने उन पाँच रोटियों को और दो मछलियों को लिया और स्वर्ग की ओर देखकर धन्यवाद किया और रोटियाँ तोड़ तोड़ कर चेलों को देता गया कि वे लोगों को परोसें, और वे दो मछलियाँ भी उन सब में बांट दी। बयालीस सब खाकर तृप्त हो गए। तैतालीस और उन्होंने टुकड़ों से बारह टोकरियाँ भरकर उठाईं और कुछ मछलियों से भी। चौवालीस जिन्होंने रोटियाँ खाईं, वे पाँच हज़ार पुरुष थे। यीशु का पानी पर चलना। पैंतालीस तब उसने तुरंत अपने चेलों को नाव पर चढ़ने के लिए विवश किया कि वे उससे पहले उस पार बैतसैदा को चले जाएँ, जब तक कि वह लोगों को विदा करे। छियालीस उन्हें विदा करके वह पहाड़ पर प्रार्थना करने को गया। सैंतालीस जब साँझ हुई तो नाव झील के बीच में थी और वह अकेला भूमि पर था। अड़तालीस जब उसने देखा कि वे खेते खेते घबरा गए हैं, क्योंकि हवा उनके विरुद्ध थी, तो रात के चौथे पहर के निकट वह झील पर चलते हुए उनके पास आया और उनसे आगे निकल जाना चाहता था। उनचास परंतु उन्होंने उसे झील पर चलते देखकर समझा कि भूत है और चिल्ला उठे। पचास क्योंकि सब उसे देखकर घबरा गए थे। पर उसने तुरंत उनसे बातें की और कहा, ढाढ़स बांधो, मैं हूँ, डरो मत। इक्यावन तब वह उनके पास नाव पर आया और हवा थम गई और वे बहुत ही आश्चर्य करने लगे। बावन वे उन रोटियों के विषय में न समझे थे, क्योंकि उनके मन कठोर हो गए थे। गन्नेसरत में रोगियों को चंगा करना। तिरपन वे पार उतरकर गन्नेसरत में पहुँचे और नाव घाट पर लगाई। चौवन जब वे नाव पर से उतरे तो लोग तुरंत उसको पहचान कर पचपन आसपास के सारे देश में दौड़े और बीमारों को खाटों पर डालकर जहां जहां समाचार पाया कि वह है, वहां वहां लिए फिरे। छप्पन और जहां कहीं वह गांवों, नगरों या बस्तियों में जाता था, लोग बीमारों को बाजारों में रखकर उससे विनती करते थे कि वह उन्हें अपने वस्त्र के आंचल ही को छू लेने दे, और जितने उसे छूते थे, सब चंगे हो जाते थे। अध्याय सात। परंपरा पालन का प्रश्न। एक तब फरीसी और कुछ शास्त्री जो यरूशलेम से आए थे, उसके पास इकट्ठा हुए। दो और उन्होंने उसके कुछ चेलों को अशुद्ध अर्थात बिना धोए हाथों से रोटी खाते देखा। तीन क्योंकि फरीसी और सब यहूदी पूर्वजों की परंपरा पर चलते हैं और जब तक भली भांति हाथ नहीं धो लेते तब तक नहीं खाते। चार और बाजार से आकर जब तक स्नान नहीं कर लेते तब तक नहीं खाते, और बहुत सी अन्य बातें हैं जो उनके पास मानने के लिए पहुंचाई गई हैं, जैसे कटोरों और लोटों और तांबे के बर्तनों को धोना मांझना। पांच इसलिए उन फरीसियों और शास्त्रियों ने उससे पूछा, तेरे चेले क्यों पूर्वजों की परंपराओं पर नहीं चलते और बिना धोए हाथों से रोटी खाते हैं? छह उसने उनसे कहा, यशायाह ने तुम कपटियों के विषय में बहुत ठीक भविष्यवाणी की, जैसा लिखा है, ये लोग होठों से तो मेरा आदर करते हैं, पर उनका मन मुझसे दूर रहता है।
सात ये व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं, क्योंकि मनुष्यों की आज्ञाओं को धर्मोपदेश करके सिखाते हैं। आठ क्योंकि तुम परमेश्वर की आज्ञा को टालकर मनुष्यों की रीतियों को मानते हो। नाइन उसने उनसे कहा, तुम अपनी परंपराओं को मानने के लिए परमेश्वर की आज्ञा कैसी अच्छी तरह टाल देते हो। दस क्योंकि मूसा ने कहा है, अपने पिता और अपनी माता का आदर कर, और जो कोई पिता व माता को बुरा कहे, वह अवश्य मार डाला जाए। ग्यारह परंतु तुम कहते हो कि यदि कोई अपने पिता व माता से कहे, जो कुछ तुझे मुझसे लाभ पहुँच सकता था, वह कुर्बान अर्थात संकल्प हो चुका। बारह तो तुम उसको उसके पिता व उसकी माता की कुछ सेवा करने नहीं देते। तेरह इस प्रकार तुम अपनी परंपराओं से, जिन्हें तुमने ठहराया है, परमेश्वर का वचन टाल देते हो, और ऐसे ऐसे बहुत से काम करते हो। मनुष्य को अशुद्ध करने वाली बातें। चौदह तब उसने लोगों को अपने पास बुलाकर उनसे कहा, तुम सब मेरी सुनो और समझो। पंद्रह ऐसी कोई वस्तु नहीं जो मनुष्य में बाहर से समाकर उसे अशुद्ध करे, परंतु जो वस्तुएँ मनुष्य के भीतर से निकलती हैं, वे ही उसे अशुद्ध करती हैं। सोलह यदि किसी के सुनने के कान हो तो सुन ले। सत्रह जब वह भीड़ के पास से घर में गया, तो उसके चेलों ने इस दृष्टांत के विषय में उससे पूछा। अठारह उसने उनसे कहा, क्या तुम भी ऐसे ना समझ हो? क्या तुम नहीं समझते कि जो वस्तु बाहर से मनुष्य के भीतर जाती है, वह उसे अशुद्ध नहीं कर सकती? उन्नीस क्योंकि वह उसके मन में नहीं, परंतु पेट में जाती है और संडास में निकल जाती है। ये कहकर उसने सब भोजन वस्तुओं को शुद्ध ठहराया। बीस फिर उसने कहा, जो मनुष्य में से निकलता है, वही मनुष्य को अशुद्ध करता है। इक्कीस क्योंकि भीतर से, अर्थात मनुष्य के मन से, बुरे बुरे विचार, व्यभिचार, चोरी, हत्या, परस्त्रीगमन, बाईस लोभ, दुष्टता, छल, लुचपन, कुदृष्टि, निंदा, अभिमान और मूर्खता निकलती हैं। तेईस ये सब बुरी बातें भीतर ही से निकलती हैं और मनुष्य को अशुद्ध करती हैं। सुरूफिनीकी जाति की स्त्री का विश्वास। चौबीस फिर वह वहाँ से उठकर सूर और सैदा के देशों में आया और एक घर में गया और चाहता था कि कोई न जाने, परंतु वह छिप न सका। पच्चीस और तुरंत एक स्त्री जिसकी छोटी बेटी में अशुद्ध आत्मा थी, उसकी चर्चा सुनकर आए और उसके पांवों पर गिरी। छब्बीस ये यूनानी और सुरूफिनीकी जाति की थी। उसने उससे विनती की कि मेरी बेटी में से दुष्टात्मा निकाल दे। सत्ताईस उसने उससे कहा, पहले लड़कों को तृप्त होने दे, क्योंकि लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों के आगे डालना उचित नहीं है। अट्ठाईस उसने उसको उत्तर दिया, सच है प्रभु, तो भी कुत्ते भी तो मेज के नीचे बालकों की रोटी का चूर चार खा लेते हैं। उनतीस उसने उससे कहा, इस बात के कारण चली जा, दुष्टात्मा तेरी बेटी में से निकल गई है। तीस उसने अपने घर आकर देखा कि लड़की खाट पर पड़ी है और दुष्टात्मा निकल गई है।
बहिरे और हकले व्यक्ति को चंगा करना। इकतीस फिर वह सूर और सैदा के देशों से निकलकर दिकापुलिस से होता हुआ गलील की झील पर पहुँचा। बत्तीस तो लोगों ने एक बहिरे को जो हकला भी था, उसके पास लाकर उससे विनती की कि अपना हाथ उस पर रखे। तैंतीस तब वह उसको भीड़ से अलग ले गया और अपनी उंगलियाँ उसके कानों में डाली और थूककर उसकी जीभ को छुआ। चौंतीस और स्वर्ग की ओर देखकर आह भरी और उससे कहा, इफ्फतह, अर्थात खुल जा। पैंतीस उसके कान खुल गए और उसकी जीभ की गांठ भी खुल गई और वह साफ साफ बोलने लगा। छत्तीस तब उसने उन्हें चिताया कि किसी से न कहना, परंतु जितना उसने उन्हें चिताया उतना ही वे और प्रचार करने लगे। सैंतीस वे बहुत ही आश्चर्य में होकर कहने लगे, उसने जो कुछ किया सब अच्छा किया है, वह बहिरों को सुनने की और गूंगों को बोलने की शक्ति देता है। अध्याय आठ। चार हजार लोगों को खिलाना। एक उन दिनों में जब फिर बड़ी भीड़ इकट्ठी हुई और उनके पास कुछ खाने को न था, तो उसने अपने चेलों को पास बुलाकर उनसे कहा, टू मुझे इस भीड़ पर तरस आता है, क्योंकि यह तीन दिन से बराबर मेरे साथ है और उनके पास कुछ भी खाने को नहीं। तीन यदि मैं उन्हें भूखा घर भेज दूं, तो मार्ग में थक कर रह जाएँगे, क्योंकि इनमें से कोई कोई दूर से आए हैं। चार उसके चेलों ने उसको उत्तर दिया, यहाँ जंगल में इतनी रोटी कोई कहाँ से लाए कि ये तृप्त हों। पाँच उसने उनसे पूछा, तुम्हारे पास कितनी रोटियाँ हैं? उन्होंने कहा, सात। छह तब उसने लोगों को भूमि पर बैठने की आज्ञा दी, और वे सात रोटियाँ लीं और धन्यवाद करके तोड़ी, और अपने चेलों को देता गया कि उनके आगे रखें, और उन्होंने लोगों के आगे परोस दिया। सात उनके पास थोड़ी सी छोटी मछलियाँ भी थीं, उसने धन्यवाद करके उन्हें भी लोगों के आगे रखने की आज्ञा दी। आठ वे खाकर तृप्त हो गए और चेलों ने शेष टुकड़ों के साथ टोकरे भरकर उठाए। नौ और लोग चार हजार के लगभग थे। तब उसने उनको विदा किया। दस और वह तुरंत अपने चेलों के साथ नाव पर चढ़कर दलमनूता प्रदेश को चला गया। फरीसियों द्वारा स्वर्गीय चिन्ह की मांग। ग्यारह फिर फरीसी आकर उससे वाद विवाद करने लगे और उसे जांचने के लिए उससे कोई स्वर्गीय चिन्ह मांगा। बारह उसने अपनी आत्मा में आह भर कर कहा, इस समय के लोग क्यों चिन्ह ढूंढते हैं? मैं तुमसे सच कहता हूँ कि इस समय के लोगों को कोई चिन्ह नहीं दिया जाएगा। तेरह और वह उन्हें छोड़कर फिर नाव पर चढ़ गया और पार चला गया। फरीसियों और हेरोदेस का खमीर। चौदह चेले रोटी लेना भूल गए थे और नाव में उनके पास एक ही रोटी थी। पंद्रह उसने उन्हें चिताया, देखो, फरीसियों के खमीर और हेरोदेस के खमीर से चौकस रहो। सोलह वे आपस में विचार करके कहने लगे, हमारे पास रोटी नहीं है।
सत्रह ये जानकर यीशु ने उनसे कहा, तुम क्यों आपस में यह विचार कर रहे हो कि हमारे पास रोटी नहीं? क्या अब तक नहीं जानते और नहीं समझते? क्या तुम्हारा मन कठोर हो गया है? अठारह क्या आँखें रखते हुए भी नहीं देखते और कान रखते हुए भी नहीं सुनते? और क्या तुम्हें स्मरण नहीं उन्नीस की जब मैंने पाँच हजार के लिए पाँच रोटियाँ तोड़ी थी तो तुमने टुकड़ों की कितनी टोकरियाँ भरकर उठाई? उन्होंने उससे कहा, बारह टोकरियाँ। बीस और जब चार हजार के लिए सात रोटियाँ थीं तो तुमने टुकड़ों के कितने टोकरे भरकर उठाए थे? उन्होंने उससे कहा, सात टोकरे। इक्कीस उसने उनसे कहा, क्या तुम अब तक नहीं समझते? बैतसैदा में एक अंधे को चंगा करना। बाईसवें बैतसैदा में आए और लोग एक अंधे को उसके पास ले आए और उससे विनती की कि उसको छुए। तेईस वह उस अंधे का हाथ पकड़कर उसे गाँव के बाहर ले गया और उसकी आँखों में थूककर उस पर हाथ रखे और उससे पूछा, क्या तू कुछ देखता है? चौबीस उसने आँख उठाकर कहा, मैं मनुष्यों को देखता हूँ, वे मुझे चलते हुए पेड़ों जैसे दिखाई देते हैं। पच्चीस तब उसने दोबारा उसकी आँखों पर हाथ रखे और अंधे ने ध्यान से देखा। वह चंगा हो गया और सब कुछ साफ साफ देखने लगा। छब्बीस उसने उसे यह कहकर घर भेजा, इस गाँव के भीतर पाँव भी न रखना। पतरस का यीशु को मसीह स्वीकार करना। सत्ताईस यीशु और उसके चेले कैसरिया फिलिप्पी के गाँवों में चले गए। मार्ग में उसने अपने चेलों से पूछा, लोग मुझे क्या कहते हैं? अट्ठाईस उन्होंने उत्तर दिया, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला, पर कोई कोई एलिय्याह और कोई कोई भविष्यद्वक्ताओं में से एक भी कहते हैं। उनतीस उसने उनसे पूछा, परंतु तुम मुझे क्या कहते हो? पतरस ने उसको उत्तर दिया, तू मसीह है। तीस तब उसने उन्हें चिताकर कहा कि मेरे विषय में ये किसी से न कहना। अपनी मृत्यु के विषय यीशु की भविष्यवाणी। इकतीस तब वह उन्हें सिखाने लगा कि मनुष्य के पुत्र के लिए अवश्य है कि वह बहुत दुख उठाए और पुरनिये और प्रधान याजक और शास्त्री उसे तुच्छ समझकर मार डालें और वह तीन दिन के बाद जी उठे। बत्तीस उसने यह बात उनसे साफ साफ कह दी। इस पर पतरस उसे अलग ले जाकर झिड़कने लगा। तैंतीस परंतु उसने फिरकर अपने चेलों की ओर देखा और पतरस को झिड़क कर कहा, हे शैतान, मेरे सामने से दूर हो, क्योंकि तू परमेश्वर की बातों पर नहीं, परंतु मनुष्यों की बातों पर मन लगाता है। यीशु के पीछे चलने का अर्थ। चौंतीस उसने भीड़ को अपने चेलों समेत पास बुलाकर उनसे कहा, जो कोई मेरे पीछे आना चाहे, वह अपने आपे से इनकार करे और अपना क्रूस उठाकर मेरे पीछे हो ले। पैंतीस क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वह उसे खोएगा, पर जो कोई मेरे और सुसमाचार के लिए अपना प्राण खोएगा, वह उसे बचाएगा। छत्तीस यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपने प्राण की हानि उठाए, तो उसे क्या लाभ होगा? सैंतीस मनुष्य अपने प्राण के बदले क्या देगा? अड़तीस जो कोई इस व्यभिचारी और पापी जाति के बीच मुझसे और मेरी बातों से लजाएगा, मनुष्य का पुत्र भी जब वह पवित्र दूतों के साथ अपने पिता की महिमा सहित आएगा, तब उससे भी लजाएगा।
अध्याय नौ। एक उसने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो यहाँ खड़े हैं, उनमें से कोई कोई ऐसे हैं कि जब तक परमेश्वर के राज्य को सामर्थ्य सहित आया हुआ न देख ले, तब तक मृत्यु का स्वाद कदापि न चखेंगे। यीशु का रूपांतर। दो छह दिन के बाद यीशु ने पतरस और याकूब और यूहन्ना को साथ लिया और एकांत में किसी ऊँचे पहाड़ पर ले गया। वहाँ उनके सामने उसका रूप बदल गया। तीन और उसका वस्त्र ऐसा चमकने लगा और यहाँ तक उज्जवल हुआ कि पृथ्वी पर कोई धोबी भी वैसा उज्जवल नहीं कर सकता। चार और उन्हें मूसा के साथ एलिय्याह दिखाई दिया, वे यीशु के साथ बातें करते थे। पाँच इस पर पतरस ने यीशु से कहा, हे रब्बी, हमारा यहाँ रहना अच्छा है, इसलिए हम तीन मंडप बनाएँ, एक तेरे लिए, एक मूसा के लिए और एक एलिय्याह के लिए। छह क्योंकि वह न जानता था कि क्या उत्तर दे, इसलिए कि वे बहुत डर गए थे। सात तब एक बादल ने उन्हें छा लिया और उस बादल में से यह शब्द निकला, यह मेरा प्रिय पुत्र है, इसकी सुनो। आठ तब उन्होंने एकाएक चारों ओर दृष्टि की और यीशु को छोड़ अपने साथ और किसी को न देखा। नाइन पहाड़ से उतरते समय उसने उन्हें आज्ञा दी कि जब तक मनुष्य का पुत्र मरे हुओं में से जी न उठे, तब तक जो कुछ तुमने देखा है वह किसी से न कहना। दस उन्होंने इस बात को स्मरण रखा और आपस में वाद विवाद करने लगे, मरे हुओं में से जी उठने का क्या अर्थ है। ग्यारह और उन्होंने उससे पूछा, शास्त्री क्यों कहते हैं कि एलिय्याह का पहले आना अवश्य है? बारह उसने उन्हें उत्तर दिया, एलिय्याह सचमुच पहले आकर सब कुछ सुधारेगा, परंतु मनुष्य के पुत्र के विषय में ये क्यों लिखा है कि वह बहुत दुख उठाएगा और तुच्छ गिना जाएगा। तेरह परंतु मैं तुमसे कहता हूँ कि एलिय्याह तो आ चुका और जैसा उसके विषय में लिखा है, उन्होंने जो कुछ चाहा उसके साथ किया। दुष्टात्माग्रस्त बालक को चंगा करना। चौदह जब वह चेलों के पास आया तो देखा कि उनके चारों ओर बड़ी भीड़ लगी है और शास्त्री उनके साथ विवाद कर रहे हैं। पंद्रह उसे देखते ही सब बहुत ही आश्चर्य करने लगे और उसकी ओर दौड़कर उसे नमस्कार किया। सोलह उसने उनसे पूछा, तुम इनसे क्या विवाद कर रहे हो? सत्रह भीड़ में से एक ने उसे उत्तर दिया, हे गुरु, मैं अपने पुत्र को, जिसमें गूँगी आत्मा समाये है, तेरे पास लाया था। अठारह जहाँ कहीं वह उसे पकड़ती है, वहीं पटक देती है, और वह मुँह में फेन भर लाता और दांत पीसता और सूखता जाता है। मैंने तेरे चेलों से कहा कि वे उसे निकाल दे, परंतु वे निकाल न सके। उन्नीस ये सुनकर उसने उनसे उत्तर दे के कहा, हे अविश्वासी लोगों, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूँगा और कब तक तुम्हारी सहूँगा? उसे मेरे पास लाओ। बीस तब वे उसे उसके पास ले आए, और जब उसने उसे देखा तो उस आत्मा ने तुरंत उसे मरोड़ा, और वह भूमि पर गिरा और मुँह से फेन बहाते हुए लौटने लगा। इक्कीस उसने उसके पिता से पूछा, इसकी ये दशा कब से है?
उसने कहा, बचपन से। बाईस उसने इसे नष्ट करने के लिए कभी आग और कभी पानी में गिराया, परंतु यदि तू कुछ कर सके तो हम पर तरस खाकर हमारा उपकार कर। तेईस यीशु ने उससे कहा, यदि तू कर सकता है, यह क्या बात है? विश्वास करने वाले के लिए सब कुछ हो सकता है। चौबीस बालक के पिता ने तुरंत गिड़गिड़ाकर कहा, हे प्रभु, मैं विश्वास करता हूँ, मेरे अविश्वास का उपाय कर। पच्चीस जब यीशु ने देखा कि लोग दौड़कर भीड़ लगा रहे हैं, तो उसने अशुद्ध आत्मा को ये कहकर डांटा, हे गूँगी और बहरी आत्मा, मैं तुझे आज्ञा देता हूँ, उसमें से निकला और उसमें फिर कभी प्रवेश न करना। छब्बीस तब वह चिल्लाकर और उसे बहुत मरोड़कर निकल आए और बालक मरा हुआ सा हो गया, यहाँ तक कि बहुत लोग कहने लगे कि वह मर गया। सत्ताईस परंतु यीशु ने उसका हाथ पकड़ के उसे उठाया और वह खड़ा हो गया। अट्ठाईस जब वह घर में आया तो उसके चेलों ने एकांत में उससे पूछा, हम उसे क्यों न निकाल सके? उनतीस उसने उनसे कहा, ये जाति बिना प्रार्थना किसी और उपाय से नहीं निकल सकती। अपनी मृत्यु के विषय यीशु की पुनः भविष्यवाणी। तीस फिर वे वहाँ से चले और गलील में होकर जा रहे थे। वह नहीं चाहता था कि कोई जाने। इकतीस क्योंकि वह अपने चेलों को उपदेश देता और उनसे कहता था, मनुष्य का पुत्र मनुष्यों के हाथ में पकड़वाया जाएगा और वे उसे मार डालेंगे और वह मरने के तीन दिन बाद जी उठेगा। बत्तीस पर यह बात उनकी समझ में नहीं आई और वे उससे पूछने से डरते थे। सबसे बड़ा कौन? तैंतीस फिर वे कफरनहूम में आए और घर में आकर उसने उनसे पूछा, रास्ते में तुम किस बात पर विवाद कर रहे थे? चौंतीस वे चुप रहे, क्योंकि मार्ग में उन्होंने आपस में यह वाद विवाद किया था कि हम में से बड़ा कौन है। पैंतीस तब उसने बैठकर बारहों को बुलाया और उनसे कहा, यदि कोई बड़ा होना चाहे तो सबसे छोटा और सबका सेवक बने। छत्तीस और उसने एक बालक को लेकर उनके बीच में खड़ा किया और उसे गोद में लेकर उनसे कहा, सैंतीस जो कोई मेरे नाम से ऐसे बालकों में से किसी एक को भी ग्रहण करता है, वह मुझे ग्रहण करता है, और जो कोई मुझे ग्रहण करता, वह मुझे नहीं, वरन मेरे भेजने वाले को ग्रहण करता है। जो विरोध में नहीं, वह पक्ष में। अड़तीस तब यूहन्ना ने उससे कहा, हे गुरु, हमने एक मनुष्य को तेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालते देखा और हम उसे मना करने लगे, क्योंकि वह हमारे पीछे नहीं हो लेता था। उनतालीस यीशु ने कहा, उसको मत मना करो, क्योंकि ऐसा कोई नहीं जो मेरे नाम से सामर्थ्य का काम करे और जल्दी से मुझे बुरा कह सके। चालीस क्योंकि जो हमारे विरोध में नहीं, वह हमारी ओर है। इकतालीस जो कोई एक कटोरा पानी तुम्हें इसलिए पिलाए कि तुम मसीह के हो, तो मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वह अपना प्रतिफल किसी रीति से न खोएगा। ठोकर का कारण बनना। बयालीस जो कोई इन छोटों में से जो मुझ पर विश्वास करते हैं किसी को ठोकर खिलाए तो उसके लिए भला यह है कि एक बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए और वह समुद्र में डाल दिया जाए।
तैंतालीस यदि तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल। टुंडा होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो हाथ रहते हुए नरक की आग में डाला जाए जो कभी बुझने की नहीं। चौवालीस जहाँ उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुझती। पैंतालीस यदि तेरा पाँव तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल। लंगड़ा होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो पाँव रहते हुए नरक में डाला जाए। छियालीस जहाँ उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुझती। सैंतालीस यदि तेरी आंख तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल डाल। काना होकर परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो आंख रहते हुए तू नरक में डाला जाए। अड़तालीस जहाँ उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुझती। उनचास क्योंकि हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा। पचास नमक अच्छा है, पर यदि नमक का स्वाद जाता रहे तो उसे किससे नमकीन करोगे? अपने में नमक रखो और आपस में मेल मिलाप से रहो। अध्याय दस। तलाक के विषय यीशु की शिक्षा। एक फिर वह वहां से उठकर यहूदिया की सीमा में और यरदन के पार आया। भीड़ उसके पास फिर इकट्ठी हो गई और वह अपनी रीति के अनुसार उन्हें फिर उपदेश देने लगा। दो तब फरीसियों ने उसके पास आकर उसकी परीक्षा करने को उससे पूछा, क्या यह उचित है कि पुरुष अपनी पत्नी को त्यागे? तीन उसने उनको उत्तर दिया, मूसा ने तुम्हें क्या आज्ञा दी है? चार उन्होंने कहा, मूसा ने त्यागपत्र लिखने और त्यागने की आज्ञा दी है। पांच यीशु ने उनसे कहा, तुम्हारे मन की कठोरता के कारण उसने तुम्हारे लिए यह आज्ञा लिखी। छह पर सृष्टि के आरंभ से परमेश्वर ने नर और नारी करके उनको बनाया है। सात इस कारण मनुष्य अपने माता पिता से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा। आठ और वे दोनों एक तन होंगे, इसलिए वे अब दो नहीं पर एक तन हैं। नाइन इसलिए जिसे परमेश्वर ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग न करे। दस घर में चेलों ने इसके विषय में उससे फिर पूछा। ग्यारह उसने उनसे कहा, जो कोई अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से विवाह करे तो वह उस पहली के विरोध में व्यभिचार करता है। बारह और यदि पत्नी अपने पति को छोड़कर दूसरे से विवाह करे तो वह व्यभिचार करती है। बालकों को आशीर्वाद। तेरह फिर लोग बालकों को उसके पास लाने लगे कि वह उन पर हाथ रखे, पर चेलों ने उनको डांटा। चौदह यीशु ने ये देख क्रोध होकर उनसे कहा, बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना न करो, क्योंकि परमेश्वर का राज्य ऐसो ही का है। पंद्रह मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई परमेश्वर के राज्य को बालक के समान ग्रहण न करे, वह उसमें कभी प्रवेश करने न पाएगा। सोलह और उसने उन्हें गोद में लिया और उन पर हाथ रखकर उन्हें आशीष दी। धनी युवक और अनंत जीवन। सत्रह जब वह वहां से निकलकर मार्ग में जा रहा था, तो एक मनुष्य उसके पास दौड़ता हुआ आया और उसके आगे घुटने टेककर उससे पूछा, हे उत्तम गुरु, अनंत जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करूं?
अठारह यीशु ने उससे कहा, तू मुझे उत्तम क्यों कहता है? कोई उत्तम नहीं, केवल एक अर्थात परमेश्वर। उन्नीस तू आज्ञाओं को तो जानता है, हत्या न करना, व्यभिचार न करना, चोरी न करना, झूठी गवाही न देना, छल न करना, अपने पिता और अपनी माता का आदर करना। बीस उसने उससे कहा, हे गुरु, इन सबको मैं लड़कपन से मानता आया हूँ। इक्कीस यीशु ने उस पर दृष्टि करके उससे प्रेम किया और उससे कहा, तुझ में एक बात की घटी है। जा, जो कुछ तेरा है उसे बेचकर कंगालों को दे, और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले। बाईस इस बात से उसके चेहरे पर उदासी छा गई, और वह शोक करता हुआ चला गया, क्योंकि वह बहुत धनी था। तेईस यीशु ने चारों ओर देखकर अपने चेलों से कहा, धनवानों का परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है। चौबीस चेले उसकी बातों से अचंभित हुए। इस पर यीशु ने फिर उनसे कहा, हे बालकों, जो धन पर भरोसा रखते हैं, उनके लिए परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है। पच्चीस परमेश्वर के राज्य में धनवान के प्रवेश करने से ऊंट का सुई के नाके में से निकल जाना सहज है। छब्बीसवें बहुत ही चकित होकर आपस में कहने लगे, तो फिर किसका उद्धार हो सकता है? सत्ताईस यीशु ने उनकी ओर देखकर कहा, मनुष्यों से तो यह नहीं हो सकता, परंतु परमेश्वर से हो सकता है, क्योंकि परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है। अट्ठाईस पतरस उससे कहने लगा, देख, हम तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे हो लिए हैं। उनतीस यीशु ने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि ऐसा कोई नहीं जिसने मेरे और सुसमाचार के लिए घर या भाइयों या बहनों या माता या पिता या बाल बच्चों या खेतों को छोड़ दिया हो, तीस और अब इस समय सौ गुना न पाए, घरों और भाइयों और बहनों और माताओं और बाल बच्चों और खेतों को, पर सताव के साथ और परलोक में अनंत जीवन। इकतीस पर बहुत से जो पहले हैं, पिछले होंगे, और जो पिछले हैं, वे पहले होंगे। अपनी मृत्यु के विषय यीशु की तीसरी भविष्यवाणी। बत्तीसवें यरूशलेम को जाते हुए मार्ग में थे, और यीशु उनके आगे आगे जा रहा था। चेले अचंभित थे और जो उसके पीछे पीछे चलते थे वे डरे हुए थे। तब वह फिर उन बारहों को लेकर उनसे वे बातें कहने लगा जो उस पर आने वाली थी। तैंतीस देखो, हम यरूशलेम को जाते हैं, और मनुष्य का पुत्र प्रधान याजकों और शास्त्रियों के हाथ पकड़वाया जाएगा, और वे उसको घात के योग्य ठहराएंगे और अन्य जातियों के हाथ में सौंपेंगे। चौंतीसवें उसको ठट्ठों में उड़ाएंगे, उस पर थूकेंगे, उसे कोड़े मारेंगे और उसे घात करेंगे, और तीन दिन के बाद वह जी उठेगा। याकूब और यूहन्ना की विनती। पैंतीस तब जब्दी के पुत्र याकूब और यूहन्ना ने उसके पास आकर कहा, हे गुरु, हम चाहते हैं कि जो कुछ हम तुझसे मांगे वह तू हमारे लिए करे। छत्तीस उसने उनसे कहा, तुम क्या चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए करूं?
सैंतीस उन्होंने उससे कहा, हमें ये दे कि तेरी महिमा में हम में से एक तेरे दाहिने और दूसरा तेरे बाएँ बैठे। अड़तीस यीशु ने उनसे कहा, तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो। जो कटोरा मैं पीने पर हूँ, क्या तुम पी सकते हो? और जो बपतिस्मा मैं लेने पर हूँ, क्या तुम ले सकते हो? उनतालीस उन्होंने उससे कहा, हमसे हो सकता है। यीशु ने उनसे कहा, जो कटोरा मैं पीने पर हूँ, तुम पियोगे, और जो बपतिस्मा मैं लेने पर हूँ, उसे लोगे। चालीस पर जिनके लिए तैयार किया गया है, उन्हें छोड़ो और किसी को अपने दाहिने और अपने बाएँ बैठाना मेरा काम नहीं। इकतालीस ये सुनकर दसों याकूब और यूहन्ना पर रिसियाने लगे। बयालीस तो यीशु ने उनको पास बुलाकर उनसे कहा, तुम जानते हो कि जो अन्य जातियों के हाकिम समझे जाते हैं, वे उन पर प्रभुता करते हैं और उनमें जो बड़े हैं, उन पर अधिकार जताते हैं। तैतालीस पर तुम में ऐसा नहीं है, वरन जो कोई तुम में बड़ा होना चाहे वह तुम्हारा सेवक बने। चौवालीस और जो कोई तुम में प्रधान होना चाहे वह सबका दास बने। पैंतालीस क्योंकि मनुष्य का पुत्र इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए, पर इसलिए आया कि आप सेवा टहल करे और बहुतों की छुड़ौती के लिए अपना प्राण दे। अंधे बरतिमाई को दृष्टिदान। छियालीसवें यरीहो में आए, और जब वह और उसके चेले और एक बड़ी भीड़ यरीहो से निकलती थी, तब तिमाई का पुत्र बरतिमाई, एक अंधा भिखारी, सड़क के किनारे बैठा था। सैंतालीस वह ये सुनकर कि यीशु नासरी है, पुकार पुकार कर कहने लगा, हे दाऊद की संतान, यीशु मुझ पर दया कर। अड़तालीस बहुतों ने उसे डांटा कि चुप रहे, पर वह और भी पुकारने लगा, हे दाऊद की संतान, मुझ पर दया कर। उनचास तब यीशु ने ठहर कर कहा, उसे बुलाओ। और लोगों ने उस अंधे को बुलाकर उससे कहा, ढाढ़स बाँध, उठ, वह तुझे बुलाता है। पचास वह अपना कपड़ा फेंककर शीघ्र उठा और यीशु के पास आया। इक्यावन इस पर यीशु ने उससे कहा, तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूँ? अंधे ने उससे कहा, हे रब्बी, ये कि मैं देखने लगूं। बावन यीशु ने उससे कहा, चला जा, तेरे विश्वास ने तुझे चंगा कर दिया है। वह तुरंत देखने लगा और मार्ग में उसके पीछे हो लिया। अध्याय ग्यारह। यरूशलेम में विजय प्रवेश। एक जब वे यरूशलेम के निकट जैतून पहाड़ पर बैतफगे और बैतनिय्याह के पास आए तो उसने अपने चेलों में से दो को ये कहकर भेजा, टू सामने के गांव में जाओ और उसमें पहुंचते ही एक गधी का बच्चा, जिस पर कभी कोई नहीं चढ़ा, बंधा हुआ तुम्हें मिलेगा, उसे खोल लाओ। तीन यदि तुमसे कोई पूछे, ये क्यों करते हो, तो कहना, प्रभु को इसका प्रयोजन है, और वह शीघ्र उसे यहाँ भेज देगा। चार उन्होंने जाकर उस बच्चे को बाहर द्वार के पास चौक में बंधा हुआ पाया और खोलने लगे। पांच उनमें से जो वहां खड़े थे, कोई कोई कहने लगे, यह क्या करते हो, गधी के बच्चे को क्यों खोलते हो? छह जैसा यीशु ने कहा था, वैसा ही उन्होंने उनसे कह दिया। तब लोगों ने उन्हें जाने दिया।
सात उन्होंने बच्चे को यीशु के पास लाकर उस पर अपने कपड़े डाले और वह उस पर बैठ गया। आठ तब बहुतों ने अपने कपड़े मार्ग में बिछाए और औरों ने खेतों में से डालियाँ काट काट कर फैला दी। नाइन जो उसके आगे आगे जाते और पीछे पीछे चले आते थे, पुकार पुकार कर कहते जाते थे, होशाना। धन्य है वह जो प्रभु के नाम से आता है। दस हमारे पिता दाऊद का राज्य जो आ रहा है, धन्य है। आकाश में होशाना। ग्यारह वह यरूशलेम पहुंचकर मंदिर में आया और चारों ओर सब वस्तुओं को देखकर बारहों के साथ बैतनिय्याह गया, क्योंकि साँझ हो गई थी। फल रहित अंजीर का पेड़। बारह दूसरे दिन जब वे बैतनिय्याह से निकले तो उसको भूख लगी। तेरह वह दूर से अंजीर का एक हरा पेड़ देखकर निकट गया कि क्या जाने उसमें कुछ पाए, पर पत्तों को छोड़ कुछ न पाया, क्योंकि फल का समय न था। चौदह इस पर उसने उससे कहा, अब से कोई तेरा फल कभी न खाए। और उसके चेले सुन रहे थे। मंदिर से व्यापारियों का निकाला जाना। पंद्रह फिर वे यरूशलेम में आए, और वह मंदिर में गया, और वहाँ जो लेन देन कर रहे थे उन्हें बाहर निकालने लगा, और सर्राफों के पीड़े और कबूतर बेचने वालों की चौकियाँ उलट दी। सोलह और मंदिर में से किसी को बर्तन लेकर आने जाने न दिया। सत्रह और उपदेश करके उनसे कहा, क्या यह नहीं लिखा है कि मेरा घर सब जातियों के लिए प्रार्थना का घर कहलाएगा? पर तुमने इसे डाकुओं की खोह बना दी है। अठारह ये सुनकर प्रधान याजक और शास्त्री उसके नाश करने का अवसर ढूँढने लगे, क्योंकि वे उससे डरते थे, इसलिए कि सब लोग उसके उपदेश से चकित होते थे। उन्नीस साँझ होते ही वे नगर से बाहर चले गए। सूखे अंजीर के पेड़ से शिक्षा। बीस फिर भोर को जब वे उधर से जाते थे तो उन्होंने उस अंजीर के पेड़ को जड़ तक सूखा हुआ देखा। इक्कीस पतरस को वह बात स्मरण आई, और उसने उससे कहा, हे रब्बी, देख, यह अंजीर का पेड़ जिसे तूने श्राप दिया था, सूख गया है। बाईस यीशु ने उसको उत्तर दिया, परमेश्वर पर विश्वास रखो। तेईस मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड़ से कहे, तू उखड़ जा और समुद्र में जा पड़, और अपने मन में संदेह न करे, वरन प्रतीति करे कि जो कहता हूँ वह हो जाएगा, तो उसके लिए वही होगा। चौबीस इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कुछ तुम प्रार्थना करके मांगो, तो प्रतीति कर लो कि तुम्हें मिल गया, और तुम्हारे लिए हो जाएगा। पच्चीस और जब कभी तुम खड़े हुए प्रार्थना करते हो तो यदि तुम्हारे मन में किसी के प्रति कुछ विरोध हो, तो क्षमा करो, इसलिए कि तुम्हारा स्वर्गीय पिता भी तुम्हारे अपराध क्षमा करे। छब्बीस और यदि तुम क्षमा न करो तो तुम्हारा पिता भी जो स्वर्ग में है, तुम्हारा अपराध क्षमा न करेगा। यीशु के अधिकार पर प्रश्न। सत्ताईसवें फिर यरूशलेम में आए, और जब वह मंदिर में टहल रहा था तो प्रधान याजक और शास्त्री और पुरनिये उसके पास आकर पूछने लगे, अट्ठाईस तू ये काम किस अधिकार से करता है?
और यह अधिकार तुझे किसने दिया है कि तू ये काम करे? उनतीस यीशु ने उनसे कहा, मैं भी तुमसे एक बात पूछता हूँ, मुझे उत्तर दो तो मैं तुम्हें बताऊँगा कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ। तीस यूहन्ना का बपतिस्मा क्या स्वर्ग की ओर से था या मनुष्यों की ओर से था? मुझे उत्तर दो। इकतीस तब वे आपस में विवाद करने लगे कि यदि हम कहें स्वर्ग की ओर से, तो वह कहेगा, फिर तुमने उसकी प्रतीति क्यों नहीं की? बत्तीस और यदि हम कहें मनुष्यों की ओर से, तो लोगों का डर है, क्योंकि सब जानते हैं कि यूहन्ना सचमुच भविष्यद्वक्ता था। तैंतीस अतः उन्होंने यीशु को उत्तर दिया, हम नहीं जानते। यीशु ने उनसे कहा, मैं भी तुमको नहीं बताता कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ। अध्याय बारह। दुष्ट किसानों का दृष्टांत। एक फिर वह दृष्टांतों में उनसे बातें करने लगा, किसी मनुष्य ने दाख की बारी लगाई और उसके चारों ओर बाड़ा बांधा और रस का कुंड खोदा और गुम्मट बनाया और किसानों को उसका ठेका देकर परदेश चला गया। दो फिर फल के मौसम में उसने किसानों के पास एक दास को भेजा कि किसानों से दाख की बारी के फलों का भाग ले। तीन पर उन्होंने उसे पकड़कर पीटा और छूछे हाथ लौटा दिया। चार फिर उसने एक और दास को उनके पास भेजा, उन्होंने उसका सिर फोड़ डाला और उसका अपमान किया। पांच फिर उसने एक और को भेजा, उन्होंने उसे मार डाला। तब उसने और बहुतों को भेजा, उनमें से उन्होंने कुछ को पीटा और कुछ को मार डाला। छह अब एक ही रह गया था, जो उसका प्रिय पुत्र था। अंत में उसने उसे भी उनके पास ये सोचकर भेजा कि वे मेरे पुत्र का आदर करेंगे। सात पर उन किसानों ने आपस में कहा, यही तो वारिस है, आओ हम इसे मार डालें, तब मीरास हमारी हो जाएगी। आठ और उन्होंने उसे पकड़कर मार डाला और दाख की बारी के बाहर फेंक दिया। नाइन इसलिए दाख की बारी का स्वामी क्या करेगा? वह आकर उन किसानों का नाश करेगा और दाख की बारी दूसरों को दे देगा। दस क्या तुमने पवित्र शास्त्र में यह वचन नहीं पढ़ा, जिस पत्थर को राजमिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था, वही कोने का सिरा हो गया। ग्यारह ये प्रभु की ओर से हुआ और हमारी दृष्टि में अद्भुत है। बारह तब उन्होंने उसे पकड़ना चाहा, क्योंकि समझ गए थे कि उसने उनके विरोध में ये दृष्टांत कहा है। पर वे लोगों से डरे और उसे छोड़कर चले गए। कैसर को कर देना। तेरह तब उन्होंने उसे बातों में फंसाने के लिए कुछ फरीसियों और हेरोदियों को उसके पास भेजा। चौदह उन्होंने आकर उससे कहा, हे गुरु, हम जानते हैं कि तू सच्चा है और किसी की परवाह नहीं करता, क्योंकि तू मनुष्यों का मुंह देखकर बातें नहीं करता, परंतु परमेश्वर का मार्ग सच्चाई से बताता है। तो क्या कैसर को कर देना उचित है या नहीं? पंद्रह हम दें या न दें? उसने उनका कपट जानकर उनसे कहा, मुझे क्यों परखते हो? एक दीनार मेरे पास लाओ कि मैं उसे देखूं। सोलह वे ले आए और उसने उनसे कहा, ये छाप और नाम किसका है?
उन्होंने कहा, कैसर का। सत्रह यीशु ने उनसे कहा, जो कैसर का है वह कैसर को, और जो परमेश्वर का है परमेश्वर को दो। तब वे उस पर बहुत अचंभा करने लगे। पुनरुत्थान और विवाह। अठारह फिर सदूकियों ने भी, जो कहते हैं कि मरे हुओं का जी उठना है ही नहीं, उसके पास आकर उससे पूछा, उन्नीस हे गुरु, मूसा ने हमारे लिए लिखा है कि यदि किसी का भाई बिना संतान मर जाए और उसकी पत्नी रह जाए, तो उसका भाई उसकी पत्नी से विवाह कर ले और अपने भाई के लिए वंश उत्पन्न करे। बीस सात भाई थे। पहला भाई विवाह करके बिना संतान मर गया। इक्कीस तब दूसरे भाई ने उस स्त्री से विवाह कर लिया और बिना संतान मर गया, और वैसे ही तीसरे ने भी किया। बाईस और सातों से संतान न हुई। सबके पीछे वह स्त्री भी मर गई। तेईस अतः जी उठने पर वह उनमें से किसकी पत्नी होगी? क्योंकि वह सातों की पत्नी हो चुकी थी। चौबीस यीशु ने उनसे कहा, क्या तुम इस कारण से भूल में नहीं पड़े हो कि तुम न तो पवित्र शास्त्र ही को जानते हो और न ही परमेश्वर की सामर्थ्य को? पच्चीस क्योंकि जब वे मरे हुओं में से जी उठेंगे तो वे न विवाह करेंगे और न विवाह में दिए जाएँगे, परंतु स्वर्ग में दूतों के समान होंगे। छब्बीस मरे हुओं के जी उठने के विषय में क्या तुमने मूसा की पुस्तक में झाड़ी की कथा में नहीं पढ़ा कि परमेश्वर ने उससे कहा, मैं अब्राहम का परमेश्वर और इसहाक का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर हूँ। सत्ताईस परमेश्वर मरे हुओं का नहीं वरन जीवितों का परमेश्वर है, अतः तुम बड़ी भूल में पड़े हो। सबसे बड़ी आज्ञा। अट्ठाईस शास्त्रियों में से एक ने आकर उन्हें विवाद करते सुना, और यह जानकर कि उसने उन्हें अच्छी रीति से उत्तर दिया, उससे पूछा, सबसे मुख्य आज्ञा कौन सी है? उनतीस यीशु ने उसे उत्तर दिया, सब आज्ञाओं में से यह मुख्य है, हे इस्राएल सुन, प्रभु हमारा परमेश्वर एक ही प्रभु है। तीस और तू प्रभु अपने परमेश्वर से अपने सारे मन से, और अपने सारे प्राण से, और अपनी सारी बुद्धि से, और अपनी सारी शक्ति से प्रेम रखना। इकतीस और दूसरी यह है, तू अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम रखना। इससे बड़ी और कोई आज्ञा नहीं। बत्तीस शास्त्री ने उससे कहा, हे गुरु, बहुत ठीक, तूने सच कहा कि वह एक ही है, और उसे छोड़ और कोई नहीं। तैंतीस और उससे सारे मन, और सारी बुद्धि, और सारे प्राण, और सारी शक्ति के साथ प्रेम रखना, और पड़ोसी से अपने समान प्रेम रखना, सारे होमबलियों और बलिदानों से बढ़कर है। चौंतीस जब यीशु ने देखा कि उसने समझ से उत्तर दिया, तो उससे कहा, तू परमेश्वर के राज्य से दूर नहीं। और किसी को फिर उससे कुछ पूछने का साहस न हुआ। मसीह किसका पुत्र है? पैंतीस फिर यीशु ने मंदिर में उपदेश करते हुए ये कहा, शास्त्री कैसे कहते हैं कि मसीह दाऊद का पुत्र है? छत्तीस दाऊद ने आप ही पवित्र आत्मा में होकर कहा है, प्रभु ने मेरे प्रभु से कहा, मेरे दाहिने बैठ, जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पांवों की पीढ़ी न कर दूं।
सैंतीस दाऊद तो आप ही उसे प्रभु कहता है, फिर वह उसका पुत्र कहाँ से ठहरा? और भीड़ के लोग उसकी आनंद से सुनते थे। शास्त्रियों से सावधान। अड़तीस उसने अपने उपदेश में उनसे कहा, शास्त्रियों से चौकस रहो, जो लंबे लंबे चोगे पहने हुए फिरना और बाजारों में नमस्कार, उनतालीस और आराधनालयों में मुख्य मुख्य आसन और भोज में मुख्य मुख्य स्थान भी चाहते हैं। चालीसवें विधवाओं के घरों को खा जाते हैं और दिखाने के लिए बड़ी देर तक प्रार्थना करते रहते हैं। ये अधिक दंड पाएँगे। कंगाल विधवा का दान। इकतालीस वह मंदिर के भंडार के सामने बैठकर देख रहा था कि लोग मंदिर के भंडार में किस प्रकार पैसे डालते हैं, और बहुत से धनवानों ने बहुत कुछ डाला। बयालीस इतने में एक कंगाल विधवा ने आकर दो दमड़ियां, जो एक अधेले के बराबर होती हैं, डाली। तैतालीस तब उसने अपने चेलों को पास बुलाकर उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मंदिर के भंडार में डालने वालों में से इस कंगाल विधवा ने सबसे बढ़कर डाला है। चौवालीस क्योंकि सबने अपने धन की बढ़ती में से डाला है, परंतु इसने अपनी घटी में से जो कुछ उसका था, अर्थात अपनी सारी जीविका डाल दी है। अध्याय तेरह। मंदिर के विनाश की भविष्यवाणी। एक जब वह मंदिर से निकल रहा था, तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा, हे गुरु, देख कैसे विशाल पत्थर और कैसे भव्य भवन है। दो यीशु ने उससे कहा, क्या तुम ये बड़े बड़े भवन देखते हो? यहाँ पत्थर पर पत्थर भी बचा न रहेगा जो ढाया न जाएगा। संकट और क्लेश। तीन जब वह जैतून के पहाड़ पर मंदिर के सामने बैठा था, तो पतरस और याकूब और यूहन्ना और अंद्रियास ने अलग जाकर उससे पूछा, फोर हमें बता कि ये बातें कब होंगी, और जब ये सब बातें पूरी होने पर होंगी उस समय का क्या चिन्ह होगा? पांच यीशु उनसे कहने लगा, चौकस रहो कि कोई तुम्हें न भरमाए। छह बहुतेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे, मैं वही हूँ, और बहुतों को भरमाएंगे। सात जब तुम लड़ाइयाँ और लड़ाइयों की चर्चा सुनो, तो न घबराना, क्योंकि इनका होना अवश्य है, परंतु उस समय अंत न होगा। आठ क्योंकि जाति पर जाति और राज्य पर राज्य चढ़ाई करेगा। हर कहीं भूकंप होंगे और अकाल पड़ेंगे। ये तो पीड़ाओं का आरंभ ही होगा। नाइन परंतु तुम अपने विषय में चौकस रहो, क्योंकि लोग तुम्हें महासभाओं में सौंपेंगे और तुम पंचायतों में पीटे जाओगे, और मेरे कारण हाकिमों और राजाओं के आगे खड़े किए जाओगे, ताकि उनके लिए गवाही हो। दस पर अवश्य है कि पहले सुसमाचार सब जातियों में प्रचार किया जाए। ग्यारह जब वे तुम्हें ले जाकर सौंपेंगे, तो पहले से चिंता न करना कि हम क्या कहेंगे, पर जो कुछ तुम्हें उसी घड़ी बताया जाए वही कहना, क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं हो, परंतु पवित्र आत्मा है।
बारह भाई को भाई और पिता को पुत्र घात के लिए सौंपेंगे, और बच्चे माता पिता के विरोध में उठकर उन्हें मरवा डालेंगे। तेरह और मेरे नाम के कारण सब लोग तुमसे बैर करेंगे, पर जो अंत तक धीरज धरे रहेगा, उसी का उद्धार होगा। महासंकट काल। चौदह। अतः जब तुम उस उजाड़ने वाली घृणित वस्तु को जहाँ उचित नहीं वहाँ खड़ी देखो, पढ़ने वाला समझ ले, तब जो यहूदिया में हो, वे पहाड़ों पर भाग जाएँ। पंद्रह जो छत पर हो, वह अपने घर से कुछ लेने को नीचे न उतरे और न भीतर जाए। सोलह और जो खेत में हो, वह अपना कपड़ा लेने के लिए पीछे न लौटे। सत्रह उन दिनों में जो गर्भवती और दूध पिलाती होंगी, उनके लिए हाय हाय। अठारह और प्रार्थना किया करो कि यह जाड़े में न हो। उन्नीस क्योंकि वे दिन ऐसे क्लेश के होंगे कि सृष्टि के आरंभ से, जो परमेश्वर ने सृजी है, अब तक न तो हुए और न फिर कभी होंगे। बीस यदि प्रभु उन दिनों को न घटाता, तो कोई प्राणी भी न बचता, परंतु उन चुने हुओं के कारण जिनको उसने चुना है, उन दिनों को घटाया। इक्कीस उस समय यदि कोई तुमसे कहे, देखो मसीह यहाँ है, या देखो वहाँ है, तो प्रतीति न करना। बाईस क्योंकि झूठे मसीह और झूठे भविष्यद्वक्ता उठ खड़े होंगे और चिन्ह और अद्भुत काम दिखाएँगे कि यदि हो सके तो चुने हुओं को भी भरमा दें। तेईस पर तुम चौकस रहो, देखो मैंने तुम्हें सब बातें पहले ही से बता दी हैं। मनुष्य के पुत्र का पुनरागमन। चौबीस उन दिनों में उस क्लेश के बाद सूरज अंधेरा हो जाएगा और चाँद प्रकाश न देगा। पच्चीस और आकाश से तारागण गिरने लगेंगे और आकाश की शक्तियां हिलाई जाएँगी। छब्बीस तब लोग मनुष्य के पुत्र को बड़ी सामर्थ्य और महिमा के साथ बादलों में आते देखेंगे। सत्ताईस उस समय वह अपने दूतों को भेजकर पृथ्वी के इस छोर से आकाश के उस छोर तक चारों दिशाओं से अपने चुने हुए लोगों को इकट्ठा करेगा। अंजीर के पेड़ का उदाहरण। अट्ठाईस अंजीर के पेड़ से ये दृष्टांत सीखो, जब उसकी डाली कोमल हो जाती और पत्ते निकलने लगते हैं, तो तुम जान लेते हो कि ग्रीष्मकाल निकट है। उनतीस इसी प्रकार जब तुम इन बातों को होते देखो, तो जान लो कि वह निकट है, वरन द्वार ही पर है। तीस मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक ये सब बातें न हो लेंगी, तब तक ये लोग जाते न रहेंगे। इकतीस आकाश और पृथ्वी टल जाएँगे, परंतु मेरी बातें कभी न टलेंगी। जागते रहो। बत्तीस उस दिन या उस घड़ी के विषय में कोई नहीं जानता, न स्वर्ग के दूत और न पुत्र, परंतु केवल पिता। तैंतीस देखो, जागते और प्रार्थना करते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि वह समय कब आएगा। चौंतीस यह उस मनुष्य की सी दशा है जो परदेश जाते समय अपना घर छोड़ जाए और अपने दासों को अधिकार दे और हर एक को उसका काम बता दे और द्वारपाल को जागते रहने की आज्ञा दे। पैंतीस इसलिए जागते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि घर का स्वामी कब आएगा, साँझ को या आधी रात को, या मुर्ग के बांग देने के समय या भोर को। छत्तीस ऐसा न हो कि वह अचानक आकर तुम्हें सोते पाए। सैंतीस और जो मैं तुमसे कहता हूँ, वही सबसे कहता हूँ, जागते रहो।
अध्याय चौदह। यीशु के विरुद्ध षड्यंत्र। एक दो दिन के बाद फसह और अखमीरी रोटी का पर्व होने वाला था। प्रधान याजक और शास्त्री इस बात की खोज में थे कि उसे कैसे छल से पकड़कर मार डालें। दो परंतु कहते थे, पर्व के दिन नहीं, कहीं ऐसा न हो कि लोगों में बलवा मचे। बैतनिय्याह में यीशु का अभ्यंजन। तीन जब वह बैतनिय्याह में शमौन कोढ़ी के घर भोजन करने बैठा हुआ था, तब एक स्त्री संगमरमर के पात्र में जटामांसी का बहुमूल्य शुद्ध इत्र लेकर आई और पात्र तोड़कर इत्र को उसके सिर पर उंडेला। चार परंतु कोई कोई अपने मन में रिसियाकर कहने लगे, इस इत्र का क्यों सत्यानाश किया गया? पांच क्योंकि यह इत्र तो तीन सौ दीनार से अधिक मूल्य में बेचा जाकर कंगालों में बांटा जा सकता था। और वे उसको झिड़कने लगे। छह यीशु ने कहा, उसे छोड़ दो, उसे क्यों सताते हो? उसने तो मेरे साथ भलाई की है। सात कंगाल तुम्हारे साथ सदा रहते हैं, और तुम जब चाहो तब उनसे भलाई कर सकते हो, पर मैं तुम्हारे साथ सदा न रहूंगा। आठ जो कुछ वह कर सकी, उसने किया, उसने मेरे गाड़े जाने की तैयारी में पहले से मेरी देह पर इत्र मला की है। नाइन मैं तुमसे सच कहता हूँ कि सारे जगत में जहाँ कहीं सुसमाचार प्रचार किया जाएगा, वहाँ उसके इस काम की चर्चा भी उसके स्मरण में की जाएगी। यहूदा का विश्वासघात। दस तब यहूदा इस्करियोती जो बारह में से एक था, प्रधान याजकों के पास गया कि उसे उनके हाथ पकड़वा दे। ग्यारह वे ये सुनकर आनंदित हुए और उसको रुपये देना स्वीकार किया, और वह अवसर ढूंढने लगा कि उसे किसी प्रकार पकड़वा दे। चेलों के साथ फसल का अंतिम भोज। बारह अखमीरी रोटी के पर्व के पहले दिन, जिसमें वे फसल का बलिदान करते थे, उसके चेलों ने उससे पूछा, तू कहाँ चाहता है कि हम जाकर तेरे लिए फसल खाने की तैयारी करें? तेरह उसने अपने चेलों में से दो को ये कहकर भेजा, नगर में जाओ और एक मनुष्य जल का घड़ा उठाए हुए तुम्हें मिलेगा, उसके पीछे हो लेना। चौदह और वह जिस घर में जाए, उस घर के स्वामी से कहना, गुरु कहता है कि मेरी पाहुनशाला जिसमें मैं अपने चेलों के साथ फसल खाऊं कहाँ है? पंद्रह वह तुम्हें एक सजी सजाए और तैयार की हुई बड़ी अटारी दिखा देगा, वहां हमारे लिए तैयारी करो। सोलह चेले निकलकर नगर में आए और जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया और फसल तैयार किया। सत्रह जब सांझ हुई तो वह बारहों के साथ आया। अठारह जब वे बैठे भोजन कर रहे थे तो यीशु ने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम में से एक, जो मेरे साथ भोजन कर रहा है, मुझे पकड़वाएगा। उन्नीस उन पर उदासी छा गई और वे एक एक करके उससे कहने लगे, क्या वह मैं हूँ? बीस उसने उनसे कहा, वह बारहों में से एक है, जो मेरे साथ थाली में हाथ डालता है। इक्कीस क्योंकि मनुष्य का पुत्र तो, जैसा उसके विषय में लिखा है, जाता ही है, परंतु उस मनुष्य पर हाय जिसके द्वारा मनुष्य का पुत्र पकड़वाया जाता है।
यदि उस मनुष्य का जन्म ही न होता तो उसके लिए भला होता। प्रभु भोज। बाईस जब वे खा ही रहे थे, उसने रोटी ली और आशीष मांगकर तोड़ी और उन्हें दी और कहा, लो, यह मेरी देह है। तेईस फिर उसने कटोरा लेकर धन्यवाद किया और उन्हें दिया और उन सबने उसमें से पिया। चौबीस और उसने उनसे कहा, ये वाचा का मेरा वह लहू है, जो बहुतों के लिए बहाया जाता है। पच्चीस मैं तुमसे सच कहता हूँ कि दाख का रस उस दिन तक फिर कभी न पीऊंगा, जब तक परमेश्वर के राज्य में नया न पीऊं। छब्बीस फिर वे भजन गाकर बाहर जैतून के पहाड़ पर गए। पतरस के इंकार की भविष्यवाणी। सत्ताईस तब यीशु ने उनसे कहा, तुम सब ठोकर खाओगे, क्योंकि लिखा है, मैं रखवाले को मारूँगा और भेड़ें तितर बितर हो जाएँगी। अट्ठाईस परंतु मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले गलील को जाऊँगा। उनतीस पतरस ने उससे कहा, यदि सब ठोकर खाएँ तो खाएँ, पर मैं ठोकर नहीं खाऊँगा। तीस यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही इसी रात को मूर्ख के दो बार बांग देने से पहले तू तीन बार मुझसे मुकर जाएगा। इकतीस पर उसने और भी ज़ोर देकर कहा, यदि मुझे तेरे साथ मरना भी पड़े तो भी मैं तेरा इंकार कभी न करूँगा। इसी प्रकार और सबने भी कहा। गतसमनी में प्रार्थना। बत्तीस फिर वे गतसमनी नामक एक जगह में आए और उसने अपने चेलों से कहा, यहाँ बैठे रहो, जब तक मैं प्रार्थना करूँ। तैंतीस और वह पतरस और याकूब और यूहन्ना को अपने साथ ले गया और बहुत ही अधीर और व्याकुल होने लगा। चौंतीस और उनसे कहा, मेरा मन बहुत उदास है, यहाँ तक कि मैं मरने पर हूँ, तुम यहाँ ठहरो और जागते रहो। पैंतीस फिर वह थोड़ा आगे बढ़ा और भूमि पर गिरकर प्रार्थना करने लगा कि यदि हो सके तो ये घड़ी मुझ पर से टल जाए। छत्तीस और कहा, हे अब्बा, हे पिता, तुझसे सब कुछ हो सकता है, इस कटोरे को मेरे पास से हटा ले, तो भी जैसा मैं चाहता हूँ वैसा नहीं, पर जो तू चाहता है वही हो। सैंतीस फिर वह आया और उन्हें सोते पाकर पतरस से कहा, हे शमौन, तू सो रहा है, क्या तू एक घड़ी भी न जाग सका? अड़तीस जागते और प्रार्थना करते रहो कि तुम परीक्षा में न पड़ो। आत्मा तो तैयार है, पर शरीर दुर्बल है। उनतालीस और वह फिर चला गया और उन्हीं शब्दों में प्रार्थना की। चालीस फिर आकर उन्हें सोते पाया, क्योंकि उनकी आँखें नींद से भरी थीं और नहीं जानते थे कि उसे क्या उत्तर दें। इकतालीस फिर तीसरी बार आकर उनसे कहा, अब सोते रहो और विश्राम करो, बस घड़ी आ पहुँची, देखो मनुष्य का पुत्र पापियों के हाथ पकड़वाया जाता है। बयालीस उठो, चलें, देखो मेरा पकड़वाने वाला निकट आ पहुँचा है। यीशु का धोखे से पकड़ा जाना। तैंतालीस वह ये कह ही रहा था कि यहूदा जो बारहों में से एक था, अपने साथ प्रधान याजकों और शास्त्रियों और पुरनियों की ओर से एक बड़ी भीड़ लेकर तुरंत आ पहुँचा, जो तलवारें और लाठियाँ लिए थी। चौवालीस उसके पकड़वाने वाले ने उन्हें ये पता दिया था कि जिसको मैं चूमूं वही है, उसे पकड़कर यत्न से ले जाना। पैंतालीस वह आया और तुरंत उसके पास जाकर कहा, हे रब्बी।
और उसको बहुत चूमा। छियालीस तब उन्होंने उस पर हाथ डालकर उसे पकड़ लिया। सैंतालीस उनमें से जो पास खड़े थे, एक ने तलवार खींचकर महायाजक के दास पर चलाई और उसका कान उड़ा दिया। अड़तालीस यीशु ने उनसे कहा, क्या तुम डाकू जानकर मुझे पकड़ने के लिए तलवारें और लाठियाँ लेकर निकले हो? उनचास मैं तो हर दिन मंदिर में तुम्हारे साथ रहकर उपदेश दिया करता था, और तब तुमने मुझे न पकड़ा, परंतु यह इसलिए हुआ है कि पवित्र शास्त्र की बातें पूरी हों। पचास इस पर सब चेले उसे छोड़कर भाग गए। इक्यावन एक जवान अपनी नंगी देह पर चादर ओढ़े हुए उसके पीछे हो लिया, और लोगों ने उसे पकड़ा। बावन पर वह चादर छोड़कर नंगा भाग गया। महासभा के सामने यीशु। तिरपन फिर वे यीशु को महायाजक के पास ले गए, और सब प्रधान याजक और पुरनिये और शास्त्री उसके यहाँ इकट्ठे हो गए। चौवन पतरस दूर ही दूर उसके पीछे पीछे महायाजक के आँगन के भीतर तक गया, और प्यादों के साथ बैठकर आग तापने लगा। पचपन प्रधान याजक और सारी महासभा यीशु को मार डालने के लिए उसके विरोध में गवाही की खोज में थे, पर न मिली। छप्पन क्योंकि बहुत से उसके विरोध में झूठी गवाही दे रहे थे, पर उनकी गवाही एक सी न थी। सत्तावन तब कुछ लोगों ने उठकर उसके विरुद्ध ये झूठी गवाही दी। अट्ठावन हमने इसे ये कहते सुना है, मैं इस हाथ के बनाए हुए मंदिर को ढा दूँगा और तीन दिन में दूसरा बनाऊँगा जो हाथ से न बना हो। उनसठ इस पर भी उनकी गवाही एक सी न निकली। साठ तब महायाजक ने बीच में खड़े होकर यीशु से पूछा, तू कोई उत्तर नहीं देता? ये लोग तेरे विरोध में क्या गवाही देते हैं? इकसठ परंतु वह मौन साधे रहा और कुछ उत्तर न दिया। महायाजक ने उससे फिर पूछा, क्या तू उस परम धन्य का पुत्र मसीह है? बासठ यीशु ने कहा, मैं हूँ, और तुम मनुष्य के पुत्र को सर्वशक्तिमान की दाहिनी ओर बैठे और आकाश के बादलों के साथ आते देखोगे। तिरसठ तब महायाजक ने अपने वस्त्र फाड़कर कहा, अब हमें गवाहों का और क्या प्रयोजन है? चौसठ तुमने ये निंदा सुनी, तुम्हारी क्या राय है? उन सबने कहा कि यह वध के योग्य है। पैंसठ तब कोई तो उस पर थूकने और कोई उसका मुँह ढांकने और उसे घूंसे मारने और उससे कहने लगे, भविष्यद्वाणी कर। और प्यादों ने उसे पकड़कर थप्पड़ मारे। पतरस का इनकार। छियासठ जब पतरस नीचे आँगन में था, तो महायाजक की दासियों में से एक वहाँ आई। सड़सठ और पतरस को आग तापते देख उसे टकटकी लगाकर देखा और कहने लगी, तू भी तो उस नासरी यीशु के साथ था। अड़सठ वह मुकर गया और कहा, मैं नहीं जानता और न ही समझता हूँ कि तू क्या कह रही है। फिर वह बाहर डैवरी में गया और मुर्ग ने बांग दी। उनहत्तर वह दासी उसे देखकर उनसे जो पास खड़े थे, फिर कहने लगी, यह उनमें से एक है।
सत्तर परंतु वह फिर मुकर गया। थोड़ी देर बाद उन्होंने जो पास खड़े थे फिर पतरस से कहा, निश्चय तू उनमें से एक है, क्योंकि तू गलीली भी है। इकहत्तर तब वह धिक्कारने और शपथ खाने लगा, मैं उस मनुष्य को, जिसकी तुम चर्चा करते हो, नहीं जानता। बहत्तर तब तुरंत दूसरी बार मुर्ग ने बांग दी। पतरस को वह बात जो यीशु ने उससे कही थी स्मरण आई, मुर्ग के दो बार बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इनकार करेगा। और वह इस बात को सोचकर रोने लगा। अध्याय पंद्रह। पिलातुस के सामने यीशु। एक भोर होते ही तुरंत प्रधान याजकों, पुरनियों और शास्त्रियों ने वरन सारी महासभा ने सलाह करके यीशु को बंधवाया और उसे ले जाकर पिलातुस के हाथ सौंप दिया। दो पिलातुस ने उससे पूछा, क्या तू यहूदियों का राजा है? उसने उसको उत्तर दिया, तू आप ही कह रहा है। तीन प्रधान याजक उस पर बहुत बातों का दोष लगा रहे थे। चार पिलातुस ने उससे फिर पूछा, क्या तू कुछ उत्तर नहीं देता? देखिए तुझ पर कितनी बातों का दोष लगाते हैं। पाँच यीशु ने फिर कुछ उत्तर नहीं दिया, यहाँ तक कि पिलातुस को बड़ा आश्चर्य हुआ। मृत्यु दंड की आज्ञा। छह पिलातुस उस पर्व में किसी एक बंदी को जिसे वे चाहते थे, उनके लिए छोड़ दिया करता था। सात बरअब्बा नाम का एक मनुष्य उन बलवाइयों के साथ बंदी था, जिन्होंने बलवे में हत्या की थी। आठ और भीड़ ऊपर जाकर उससे विनती करने लगी कि जैसा तू हमारे लिए करता आया है वैसा ही कर। नाइन पिलातुस ने उनको उत्तर दिया, क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए यहूदियों के राजा को छोड़ दूं? दस क्योंकि वह जानता था कि प्रधान याजकों ने उसे डाह से पकड़वाया था। ग्यारह परंतु प्रधान याजकों ने लोगों को उभारा कि वह बरअब्बा ही को उनके लिए छोड़ दे। बारह ये सुन पिलातुस ने उनसे फिर पूछा, तो जिसे तुम यहूदियों का राजा कहते हो, उसको मैं क्या करूं? तेरह वे फिर चिल्लाए, उसे क्रूस पर चढ़ा दे। चौदह पिलातुस ने उनसे कहा, क्यों, इसने क्या बुराई की है? परंतु वे और भी चिल्लाए, उसे क्रूस पर चढ़ा दे। पंद्रह तब पिलातुस ने भीड़ को प्रसन्न करने की इच्छा से बरअब्बा को उनके लिए छोड़ दिया और यीशु को कोड़े लगवाकर सौंप दिया कि क्रूस पर चढ़ाया जाए। सैनिकों द्वारा यीशु का अपमान। सोलह सैनिक उसे किले के भीतर के आंगन में ले गए जो प्रीटोरियम कहलाता है, और सारी पलटन को बुला लाए। सत्रह तब उन्होंने उसे बैंजनी वस्त्र पहनाया और कांटों का मुकुट गूंथकर उसके सिर पर रखा। अठारह और यह कहकर उसे नमस्कार करने लगे, हे यहूदियों के राजा, नमस्कार। उन्नीसवें उसके सिर पर सरकंडे मारते और उस पर थूकते और घुटने टेककर उसे प्रणाम करते रहे। बीस जब वे उसका ठट्ठा कर चुके तो उस पर से बैंजनी वस्त्र उतारकर उसी के कपड़े पहनाए और तब उसे क्रूस पर चढ़ाने के लिए बाहर ले गए। यीशु का क्रूस पर चढ़ाया जाना। इक्कीस सिकंदर और रूफुस का पिता शिमोन, एक कुरेनी मनुष्य, जो गांव से आ रहा था उधर से निकला, उन्होंने उसे बेगाड़ में पकड़ा कि उसका क्रूस उठा ले चले।
बाईसवें यीशु को गुलगुता नामक जगह पर, जिसका अर्थ खोपड़ी की जगह है, लाए। तेईस वहाँ उसे मुर मिला हुआ दाखरस देने लगे, परंतु उसने नहीं लिया। चौबीस तब उन्होंने उसको क्रूस पर चढ़ाया और उसके कपड़ों पर चिट्ठियाँ डालकर कि किसको क्या मिले, उन्हें बांट लिया। पच्चीस और एक पहर दिन चढ़ाया था, जब उन्होंने उसको क्रूस पर चढ़ाया। छब्बीस और उसका दोषपत्र लिखकर उसके ऊपर लगा दिया गया कि यहूदियों का राजा। सत्ताईस उन्होंने उसके साथ दो डाकू, एक उसकी दाहिनी और एक उसकी बाईं ओर क्रूस पर चढ़ाए। अट्ठाईस तब पवित्र शास्त्र का वह वचन कि वह अपराधियों के संग गिना गया, पूरा हुआ। उनतीस और मार्ग में जाने वाले सिर हिला हिलाकर और यह कहकर उसकी निंदा करते थे, वाह! मंदिर के ढाने वाले और तीन दिन में बनाने वाले। तीस क्रूस पर से उतर कर अपने आप को बचा ले। इकतीस इसी रीति से प्रधान याजक भी शास्त्रियों समेत आपस में ठट्ठे से कहते थे, इसने औरों को बचाया, पर अपने को नहीं बचा सकता। बत्तीस इसराइल का राजा, मसीह, अब क्रूस पर से उतर आए कि हम देखकर विश्वास करें। और जो उसके साथ क्रूसों पर चढ़ाए गए थे, वे भी उसकी निंदा करते थे। यीशु का प्राण त्यागना। तैतीस दोपहर होने पर सारे देश में अंधियारा छा गया और तीसरे पहर तक रहा। चौंतीस तीसरे पहर यीशु ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा, एलोई एलोई, लमा शबक्तनी, जिसका अर्थ यह है, हे मेरे परमेश्वर, हे मेरे परमेश्वर, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। पैंतीस जो पास खड़े थे, उनमें से कुछ ने ये सुनकर कहा, देखो, वह एलिय्याह को पुकारता है। छत्तीस और एक ने दौड़कर स्पंज को सिरके में डुबोया और सरकंडे पर रखकर उसे चुसाया और कहा, ठहर जाओ, देखें एलिय्याह उसे उतारने के लिए आता है कि नहीं। सैंतीस तब यीशु ने बड़े शब्द से चिल्लाकर प्राण छोड़ दिए। अड़तीस और मंदिर का पर्दा ऊपर से नीचे तक फटकर दो टुकड़े हो गया। उनतालीस जो सूबेदार उसके सामने खड़ा था, जब उसे यूं चिल्लाकर प्राण छोड़ते हुए देखा, तो उसने कहा, सचमुच यह मनुष्य परमेश्वर का पुत्र था। चालीस कई स्त्रियां भी दूर से देख रही थीं, उनमें मरियम मगदलीनी, छोटे याकूब और योसेस की माता मरियम और सलोमी थी। इकतालीस जब वह गलील में था तो ये उसके पीछे हो लेती थी और उसकी सेवा टहल किया करती थी, और अन्य बहुत सी स्त्रियां भी थीं जो उसके साथ यरूशलेम में आई थीं। यीशु का गाड़ा जाना। बयालीस जब संध्या हो गई तो इसलिए कि तैयारी का दिन था, जो सबत के एक दिन पहले होता है। तैतालीस अरिमतिया का रहने वाला यूसुफ आया, जो महासभा का सदस्य था और आप भी परमेश्वर के राज्य की बाट जोहता था। वह हियाव करके पिलातुस के पास गया और यीशु का शव मांगा। चौवालीस पिलातुस को आश्चर्य हुआ कि वह इतने शीघ्र मर गया, और उसने सूबेदार को बुलाकर पूछा, क्या उसको मरे हुए देर हुई? पैंतालीस जब उसने सूबेदार के द्वारा हाल जान लिया, तो शव यूसुफ को दिला दिया। छियालीस तब उसने मलमल की एक चादर मोल ली और शव को उतारकर उस चादर में लपेटा और एक कब्र में जो चट्टान में खोदी गई थी रखा, और कब्र के द्वार पर एक पत्थर लुढ़का दिया।
सैंतालीस मरियम मगदलीनी और योसेस की माता मरियम देख रही थी कि वह कहाँ रखा गया है। अध्याय सोलह। यीशु का पुनरुत्थान। एक जब सबत का दिन बीत गया तो मरियम मगदलीनी और याकूब की माता मरियम और सलोमी ने सुगंधित वस्तुएँ मोल ली कि आकर उस पर मलें। दो सप्ताह के पहले दिन बड़े भोर जब सूरज निकला ही था, वे कब्र पर आई, तीन और आपस में कहती थी, हमारे लिए कब्र के द्वार पर से पत्थर कौन लुढ़काएगा? चार जब उन्होंने आँख उठाई तो देखा कि पत्थर लुढ़का हुआ है, वह बहुत ही बड़ा था। पाँच कब्र के भीतर जाकर उन्होंने एक जवान को श्वेत वस्त्र पहने हुए दाहिनी ओर बैठे देखा और बहुत चकित हुई। छह उसने उनसे कहा, चकित मत हो, तुम यीशु नासरी को, जो क्रूस पर चढ़ाया गया था, ढूंढती हो। वह जी उठा है, यहाँ नहीं है, देखो, यही वह स्थान है, जहाँ उन्होंने उसे रखा था। सात परंतु तुम जाओ, और उसके चेलों और पतरस से कहो कि वह तुमसे पहले गलील को जाएगा। जैसा उसने तुमसे कहा था, तुम वहीं उसे देखोगे। आठ और वे निकलकर कब्र से भाग गईं, क्योंकि कंपी और घबराहट उन पर छा गई थी, और उन्होंने किसी से कुछ न कहा, क्योंकि डरती थी। मरियम मगदलीनी को यीशु का दिखाई देना। नाइन सप्ताह के पहले दिन भोर होते ही वह जी उठकर पहले पहल मरियम मगदलीनी को जिसमें से उसने सात दुष्टात्माएँ निकाली थी, दिखाई दिया। दस उसने जाकर यीशु के साथियों को जो शोक में डूबे हुए थे और रो रहे थे, समाचार दिया। ग्यारह उन्होंने ये सुनकर कि वह जीवित है और उसने उसे देखा है, प्रतीति न की। दो चेलों को यीशु का दिखाई देना। बारह इसके बाद वह दूसरे रूप में उनमें से दो को जब वे गाँव की ओर जा रहे थे, दिखाई दिया। तेरह उन्होंने भी जाकर दूसरों को समाचार दिया, परंतु उन्होंने उनकी भी प्रतीति न की। ग्यारहों को यीशु का दिखाई देना। चौदह पीछे वह उन ग्यारहों को भी, जब वे भोजन करने बैठे थे, दिखाई दिया, और उनके अविश्वास और मन की कठोरता पर उलाहना दिया, क्योंकि जिन्होंने उसके जी उठने के बाद उसे देखा था, इन्होंने उनकी प्रतीति न की थी। पंद्रह और उसने उनसे कहा, तुम सारे जगत में जाकर सारी सृष्टि के लोगों को सुसमाचार प्रचार करो। सोलह जो विश्वास करे और बपतिस्मा ले उसी का उद्धार होगा, परंतु जो विश्वास न करेगा वह दोषी ठहराया जाएगा। सत्रह विश्वास करने वालों में ये चिन्ह होंगे कि वे मेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालेंगे, नई नई भाषा बोलेंगे, अठारह सांपों को उठा लेंगे, और यदि वे प्राणनाशक वस्तु भी पी जाएँ तो भी उनकी कुछ हानि न होगी, वे बीमारों पर हाथ रखेंगे, और वे चंगे हो जाएँगे। यीशु का स्वर्गारोहण। उन्नीस प्रभु यीशु उनसे बातें करने के बाद स्वर्ग पर उठा लिया गया, और परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठ गया। बीस और उन्होंने निकलकर हर जगह प्रचार किया, और प्रभु उनके साथ काम करता रहा, और उन चिन्हों के द्वारा जो साथ साथ होते थे, वचन को दृढ़ करता रहा। आमीन।